ॐ नमो देव्यै महादेव्यै शिवाय सततं नमः। नमः प्रकृत्ये भद्रायै नियतः प्रणतः स्मताम्। माँ भगवती के प्रिय भक्तों, आज हम दुर्गा सप्तशती के संपूर्ण भागों का श्रवण करेंगे। आप मन लगाकर इसे सुने। दुर्गा सप्तशती का श्रवण माँ दुर्गा की पूर्ण कृपा आपको दिलाता है और नवरात्रों में इसका श्रवण विशेष फल प्रदान करने वाला है। भगवान विष्णु के सो जाने पर मधु और कैटभ को मारने के लिए कमल जन्मा ब्रह्मा जी ने जिनका स्तवन किया था, उन महाकाली देवी का मैं सेवन करता हूँ। वे अपने दस हाथों में खड़ग चक्र, गदा, बाण धनुष, परिघ शूल, भुषुंडी, मस्तक और शंख धारण करती हैं। उनके तीन नेत्र हैं। वे समस्त अंगों में दिव्य आभूषणों से विभूषित हैं। उनके शरीर की कांति नीलमणि के समान है तथा वे दस मुख और दस पैरों से युक्त हैं। मार्कंडेय जी कहते हैं कि सूर्य के पुत्र सावर्णी, जो आठवें मनु कहे जाते हैं, उनकी उत्पत्ति की कथा विस्तार पूर्वक सुनो। सूर्य कुमार महाभाग सावर्णी भगवती महामाया के अनुग्रह से जिस प्रकार मनवंतर के स्वामी हुए, वही प्रसंग मैं सुनाता हूँ। पूर्व काल की बात है, स्वरोचित मनवंतर में सुरथ नाम के एक राजा थे। वे चैत्र वंश में उत्पन्न हुए थे। उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार था। वे प्रजा का अपने औरस पुत्रों की भांति धर्मपूर्वक पालन करते थे। तो भी उस समय कोला विध्वंसी नाम के क्षत्रिय उनके शत्रु हो गए थे। राजा सुरथ की दंड नीति बड़ी प्रबल थी। उनका शत्रुओं के साथ संग्राम हुआ। यद्यपि कोला विध्वंसी संख्या में कम थे तो भी राजा सुरथ युद्ध में उनसे परास्त हो गए। तब वे युद्ध भूमि से अपने नगर को लौट आए और केवल अपने देश के राजा होकर रहने लगे। समूची पृथ्वी से अब उनका अधिकार जाता रहा, किंतु वहां भी उन प्रबल शत्रुओं ने उस समय महाभाग राजा सुरथ पर आक्रमण कर दिया। राजा का बल क्षीण हो चुका था, इसलिए उनके दुष्ट बलवान और दुरात्मा मंत्रियों ने उनकी राजधानी में भी राजकीय सेना और खजाने को हथिया लिया। सूरत का प्रभुत्व नष्ट हो गया, इसलिए वे शिकार खेलने के बहाने घोड़े पर सवार होकर वहां से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए।
वहाँ उन्हें, उन्होंने विप्रवर मेधा मुनि का आश्रम देखा, जहाँ बहुत सारे हिंसक जीव अपनी स्वाभाविक हिंसावृत्ति को छोड़कर परम शांत भाव से रहते थे और मुनि के बहुत सारे शिष्य उस वन की शोभा बढ़ा रहे थे। वहाँ जाने पर मुनि ने उनका सत्कार किया और वे उन मुनि श्रेष्ठ के आश्रम पर इधर उधर विचरते हुए कुछ समय तक रहे। फिर ममता से आकृष्ट चित होकर वहाँ वे चिंता करने लगे कि पूर्व काल में मेरे पूर्वजों ने जिनका पालन किया, वही नगर आज मुझसे रहित है। पता नहीं मेरे दुराचारी भृत्यगण उसकी धर्मपूर्वक रक्षा करते हैं या नहीं। जो सदा मद की वर्षा करने वाला और शूरवीर था, वह मेरा प्रधान हाथी अब शत्रुओं के अधीन होकर न जाने किन भोगों को भोगता होगा। जो लोग मेरी कृपा, धन और भोजन पाने के लिए सदा मेरे पीछे पीछे चलते थे, वे निश्चय ही अब दूसरे राजाओं का अनुसरण करते होंगे। उन अपव्ययी लोगों के द्वारा जो सदा खर्च किए जाने रहे के कारण जो मेरा खजाना था वो खाली हो जाएगा। और तथा और भी बहुत सारी बातें राजा सुरथ निरंतर सोचते रहते थे। एक दिन उन्होंने वहाँ विप्रवर मेघा के आश्रम के निकट एक वेश्य को देखा और पूछा, भाई तुम कौन हो और यहाँ आने का क्या कारण है? तुम क्यों शोकग्रस्त और अनमने से दिखाई देते हो? राजा सुरथ का यह प्रेम पूर्वक वचन सुनकर वैश्य ने विनीत भाव से कहा कि राजन, मैं धनियों के कुल में उत्पन्न एक वैश्य हूँ, मेरा नाम समाधि है। मेरे दुष्ट स्त्री पुरुषों ने धन के लोभ से मुझे घर से बाहर निकाल दिया। मैं इस समय धन, स्त्री और पुत्रों से वंचित हूँ। मेरे विश्वसनीय बंधुओं ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया, इसलिए दुखी होकर मैं वन में चला आया। यहाँ रहकर मैं इस बात को नहीं जानता कि मेरे पुत्रों की, स्त्री की और स्वजनों की कुशलता है या नहीं। इस समय में वे घर में कैसे रहते हैं, उन्हें कोई कष्ट है या नहीं। मेरे पुत्र कैसे हैं, क्या वे सदाचारी हैं या दुराचारी हो गए? तब राजा ने पूछा कि जिन लोभी स्त्री पुत्र आदि ने धन के कारण तुम्हें घर से निकाल दिया, उनके प्रति तुम्हारे मन में इतना स्नेह बंधन क्यों है? वैश्य बोले, आप मेरे विषय में जैसी बातें करते हैं वह ठीक है, किंतु मैं क्या करूँ? मेरा मन निष्ठुरता धारण नहीं कर पाता है। जिन्होंने धन के लोभ में पड़कर पिता के प्रति स्नेह, पति के प्रति प्रेम तथा आत्मीय जन के प्रति अनुराग को तिलांजलि देकर मुझे घर से निकाल दिया, उन्हीं के प्रति मेरे हृदय में बहुत स्नेह है। हे महामते, गुणहीन बंधुओं के प्रति जो मेरा चित्त इस प्रकार प्रेम मग्न हो रहा है, यह क्या है? इस बात को जानकर भी मैं नहीं जान पाता हूँ। उनके लिए मैं लंबी लंबी साँसें ले रहा हूँ और मेरा हृदय बहुत दुखित हो रहा है। उन लोगों में प्रेम का सर्वथा अभाव है, तो भी उनके प्रति जो मेरा मन निष्ठुर नहीं हो रहा, इसके लिए मैं क्या करूँ?
मार्कंडेय जी कहने लगे कि राजा सुरथ और समाधि नाम का वह वैश्य दोनों साथ साथ मेधा मुनि की सेवा में उपस्थित हुए और उनके साथ यथा योग्य न्यायानुकूल विनय पूर्ण बर्ताव करके वहाँ बैठे। तत्पश्चात वैश्य और राजा ने कुछ वार्तालाप आरंभ किया। राजा ने कहा कि भगवान, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, उसे बताइए। मेरा चित्त अपने अधीन न होने के कारण वह बात मेरे मन को बड़ी दुखी देती है, दुख देती है, तकलीफ देती है। जो राज्य मेरे हाथ से चला गया, उसमें और उसके संपूर्ण अंगों में मेरी ममता बनी हुई है। हे मुनिश्रेष्ठ, यह जानते हुए कि वह अब मेरा नहीं है, अज्ञानी की भांति मुझे उसके लिए दुख होता है। ये क्या है? इधर वैश्य भी घर से अपमानित होकर आया है। इसके पुत्र, स्त्री और भृत्यों ने इसे छोड़ दिया है, स्वजनों ने इसका परित्याग कर दिया है, तो भी उनके प्रति यह बड़ा हार्दिक स्नेह रखता है। इस प्रकार यह तथा मैं दोनों ही बहुत दुखी हैं। जिसमें प्रत्यक्ष दोष देखा गया हो, उस विषय के लिए भी हमारे मन में ममता जनित आकर्षण पैदा हो रहा है। हे महामुनि, हम दोनों समझदार हैं, तो भी जो यह मोह पैदा हो रहा है, ये क्या है? विवेक शून्य पुरुष की भांति मुझमें और इसमें यह मूढ़ता प्रत्यक्ष दिखाई दे रही है। तब ऋषि बोले कि हे महाभाग, विषय मार्ग का ज्ञान सभी जीवों को है। इसी प्रकार विषय भी सबके लिए अलग अलग है। कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते तो कुछ रात में नहीं देखते, तथा कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन और रात्रि में बराबर देखते हैं। यह ठीक है कि मनुष्य समझदार है, किंतु केवल वे एक जैसे नहीं होते हैं। पशु, पक्षी और मृग आदि सभी प्राणी समझदार हैं। मनुष्यों की समझ वैसी ही होती है जैसी उन मृग और पक्षियों की होती है, तथा जैसी मनुष्यों की होती है वैसी ही उन मृग और पक्षियों की भी है। दोनों बातें समान प्रतीत होती हैं। समझ होने पर भी इन पक्षियों को देखो, स्वयं भूख से पीड़ित होते हुए भी मोहवश बच्चों की चोंच में कितने चाव से दाने डाल रहे हैं। हे नरश्रेष्ठ, क्या तुम नहीं देखते कि मनुष्य समझदार होते हुए भी लोभवश अपने किए हुए उपकार का बदला पाने के लिए पुत्रों की अभिलाषा करते हैं? यद्यपि उन सब में समझ की कमी नहीं है, तथापि वे संसार की स्थिति अर्थात जन्म मरण की परंपरा बनाए रखने वाले भगवती महामाया के प्रभाव द्वारा ममतामय भंवर से युक्त मोह के गहरे गर्त में गिराए जाते हैं। इसलिए यह आश्चर्य नहीं करना चाहिए। जगदीश्वर भगवान विष्णु की योग निद्रा रूपी जो भगवती महामाया है, उसी से यह जगत मोहित हो रहा है। वे भगवती महामाया ज्ञानियों के चित्त को भी बलपूर्वक खींचकर मोह में डाल देती है। वे ही इस चराचर जगत की सृष्टि करती हैं तथा प्रसन्न होने पर मनुष्यों की मुक्ति के लिए वरदान देती हैं। वे ही पराविद्या, संसार बंधन और मोक्ष की हेतुभूता सनातनी देवी तथा संपूर्ण ईश्वरों की भी अधीश्वरी है।
तब राजा ने पूछा कि हे भगवान, जिन्हें आप महामाया कहते हैं, वे देवी कौन हैं? हे ब्रह्मन, उनका आविर्भाव कैसे हुआ तथा उनके चरित्र कौन कौन हैं? ब्रह्मवेताओं में श्रेष्ठ हे महर्षि, उन देवी का जैसा प्रभाव हो, जैसा स्वरूप हो और जैसा उनका प्रादुर्भाव हुआ हो, वह सब मैं आपके मुँह से सुनना चाहता हूँ। तब ऋषि बोले कि राजन, वास्तव में वे देवी नित्य स्वरूपा ही हैं। संपूर्ण जगत उन्हीं का रूप है। उन्होंने समस्त विश्व को व्याप्त कर रखा है, तथापि उनका प्राकट्य अनेक प्रकार से होता है। वह मुझसे सुनो। यद्यपि वे नित्य और अनजन्मा हैं, तथापि जब देवताओं का कार्य सिद्ध करने के लिए प्रकट होती हैं, उस समय लोक में उत्पन्न हुई कहलाती हैं। कल्प के अंत में जब संपूर्ण जगत एकारणों में निमग्न हो रहा था और सबके प्रभु भगवान विष्णु शेषनाग की शैया पर योग निद्रा का आश्रय लेकर सो रहे थे, उस समय उनके कानों के मैल से दो भयंकर असुर उत्पन्न हुए, जो मधु और कैटभ नाम से विख्यात थे। वे दोनों ब्रह्मा जी का वध करने को तैयार हो गए थे। भगवान विष्णु के नाभि कमल में विराजमान प्रजापति ब्रह्मा जी ने जब उन दोनों भयानक असुरों को अपने पास पाया और भगवान को सोया हुआ देखा, तब एकाग्रचित होकर उन्होंने भगवान विष्णु को जगाने के लिए उनके नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का स्तवन आरंभ किया, जो इस विश्व की अधीश्वरी, जगत को धारण करने वाली, संसार का पालन और संहार करने वाली, तेज स्वरूप भगवान विष्णु की अनुपम शक्ति हैं। उन्हीं भगवती निद्रा देवी की ब्रह्मा जी स्तुति करने लगे। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे देवी, तुम ही स्वधा, तुम ही स्वधा हो, तुम ही षटकार हो, स्वर भी तुम्हारे स्वरूप हैं, तुम ही जीवन दाविनी सुधा हो, नित्य अक्षर प्रणव, ओंकार ओंकार मकार, इन तीन मात्राओं के रूप में तुम ही स्थित हो, और तीन मात्राओं के अतिरिक्त जो बिंदु रूपा नित्य अर्ध मात्रा है, जिसका विशेष रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता, वह भी तुम ही हो। हे देवी, तुम ही संध्या सावित्री और परम जननी हो। हे देवी, तुम इस विश्व ब्रह्मांड को धारण करती हो। तुमसे ही इस जगत की सृष्टि होती है, तुम्ही से इसका पालन होता है और सदा तुम ही कल्प के अंत में सबको अपना ग्रास बना लेती हो। हे जगन्मयी देवी, इस जगत की उत्पत्ति के समय तुम सृष्टि रूपा हो, पालन काल में स्थिति रूपा हो तथा कल्पांत के समय संहार रूप धारण करने वाली भी तुम ही हो। तुम ही महाविद्या, महामाया, महावेदा, महास्मृति, महामोह रूपा, महादेवी, महासुरी हो। तुम ही तीनों गुणों को उत्पन्न करने वाली सबकी प्रकृति हो। भयंकर काल रात्रि, महारात्रि, मोहरात्रि भी तुम ही हो।
तुम्ही श्री, तुम्ही ईश्वरी, तुम्ही ह्री, तुम्ही बौद्ध स्वरूपा बुद्धि हो, लज्जा पुष्टि तुष्टि शांति क्षमा तुम्ही हो, तुम खड़ग धारिणी शूल धारिणी घोर रूपा तथा गदा चक्र शंख धनुष धारण करने वाली हो। बाण भुशुंडी और परिघ ये तुम्हारे अस्त्र हैं, तुम सौम्य सौम्य तर हो, इतना ही नहीं, जितने भी सौम्य सुंदर पदार्थ हैं उन सब की उपेक्षा तुम अत्यधिक सुंदर हो, पर और अपर सबसे परे रहने वाली परमेश्वरी तुम ही हो। हे सर्वस्वरूपे देवी, कहीं भी सत असत रूपी जो कुछ वस्तुएं हैं और उन सब की शक्ति है वो तुम ही हो। ऐसी अवस्था में तुम्हारी स्तुति क्या हो सकती है? जो इस जगत की सृष्टि पालन और संहार करते हैं उन भगवान को भी तुमने निद्रा के अधीन कर रखा है। सब तुम्हारी स्तुति करने में यहाँ कौन समर्थ हो सकता है? मुझको भगवान शंकर को तथा विष्णु को भी तुमने ही शरीर धारण कराया है, अतः तुम्हारी स्तुति करने की शक्ति किसमें है? हे देवी, तुम तो अपने इन उदार प्रभावों से प्रशंसित हो। ये जो दोनों असुर हैं, मधुर कैटभ, इनको मोह में डाल दो, जगदीश्वर भगवान विष्णु को जगा दो, साथ ही इनके भीतर जो महान असुरों को मार डालने की बुद्धि उत्पन्न कर दो। अब ऋषि कहते हैं कि हे राजन, जब ब्रह्मा जी ने वहां मधु कैटभ को मारने के उद्देश्य से भगवान विष्णु को जगाने के लिए तमोगुण की अधिष्ठात्री देवी योग निद्रा की इस प्रकार स्तुति की, तब वे भगवान के नेत्र, मुख, नासिका, बाहु, हृदय और वक्ष स्थल से निकट निकलकर अव्यक्त जन्मा ब्रह्मा जी के सामने खड़ी हो गई। योग निद्रा से मुक्त होकर होने पर जगत के स्वामी भगवान जनार्दन उस एकारणों के जल में शेषनाग की शैया से जागे। फिर उन्होंने दोनों असुरों को देखा। वे दुरात्मा मधु कैटभ दोनों अत्यंत बलवान और पराक्रमी थे। क्रोध से उनकी आंखें लाल थी और ब्रह्मा जी को खा जाने के लिए, मार करने के लिए प्रयास कर रहे थे। तब भगवान श्री हरि ने उन दोनों के साथ पांच हजार वर्षों तक बाहु युद्ध किया, किंतु वे दोनों भी बल से उन्मत्त हो रहे थे। इधर महामाया ने उन्हें मोह में डाल रखा था, इसलिए वे भगवान विष्णु से कहने लगे कि हम तुम्हारी वीरता से संतुष्ट हैं, हमसे कोई वर मांगो। अब श्री भगवान कहने लगे कि यदि तुम दोनों मुझ पर प्रसन्न हो तो मेरे हाथ से मारे जाओ, बस इतना सा वर मैंने मांगा है, किसी दूसरे वर से क्या लेना देना है। इस प्रकार धोखे में आ जाने पर और माया योग माया के अधीन होने पर उन्होंने चारों तरफ जल ही जल देखा। तब उन्होंने कमल नयन भगवान से कहा कि जहां पृथ्वी जल में डूबी हुई ना हो, जहां स्थान सूखा हो, वहीं हमारा वध करो। तब तथास्तु कहकर शंख चक्र गदा धारण करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तक अपनी जांघ पर रखकर चक्र से काट डाले। इस प्रकार वे देवी महामाया ब्रह्मा जी की स्तुति करने पर स्वयं प्रकट हुई थी। अब पुनः मैं तुमसे उनके प्रभाव का वर्णन करता हूँ।
इस प्रकार श्री मार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मनवंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में मधुकैटभ वध नामक पहला अध्याय पूरा। ऋषि कहते हैं कि पूर्व काल में देवताओं और असुरों में पूरे सौ वर्षों तक घोर संग्राम हुआ। उसमें असुरों का जो स्वामी था वो महिषासुर था और देवताओं के राजा इंद्र थे। उस युद्ध में देवताओं की सेना महाबली असुरों से परास्त हो गई। संपूर्ण देवताओं को जीतकर महिषासुर इंद्र बन बैठा। तब पराजित देवता प्रजापति ब्रह्मा जी को आगे करके उस स्थान पर गए जहाँ शंकर और विष्णु विराजमान थे। देवताओं ने महिषासुर के पराक्रम तथा अपनी पराजय का यथावत वृतांत उन दोनों देवेश्वरों से विस्तार पूर्वक कह सुनाया। वे बोले कि हे भगवान, महिषासुर सूर्य, इंद्र, अग्नि, वायु, चंद्रमा, यम, वरुण तथा अन्य देवताओं के सभी अधिकार छीनकर स्वयं ही सबका अधिष्ठाता बना बैठा है। उस दुरात्मा महिष ने समस्त देवताओं को स्वर्ग से निकाल दिया है। अब वे बेचारे मनुष्यों की भांति पृथ्वी पर विचरण करते हैं। दैत्यों की ये सारी करतूत हमने आप लोगों से कह सुनाई है। अब हम आपकी शरण में आए हैं, कृपया उसके वध का कोई उपाय बताएं। इस प्रकार देवताओं के वचन सुनकर भगवान विष्णु और शिव ने दैत्यों पर बड़ा क्रोध किया। उनकी बोहें तन गई और क्रोध में भरे हुए चक्रपाणि विष्णु के मुख से एक महान तेज प्रकट हुआ। इसी प्रकार ब्रह्मा, शंकर और इंद्र आदि अन्य देवताओं के शरीर से भी बड़ा भारी तेज निकला और वो सारा तेज एकाकार हो गया, एक हो गया। महान तेज का वह पुंज जाज्वल्यमान पर्वत सा जान पड़ा। देवताओं ने तब देखा कि वहां उसकी ज्वालाएं संपूर्ण दिशाओं में व्याप्त हो रही थी। संपूर्ण देवताओं के शरीर से प्रकट हुए उस तेज की कहीं भी तुलना नहीं थी। एकत्रित होने पर वह एक नारी के रूप में परिवर्तित हो गया और अपने प्रकाश से तीनों लोकों में व्याप्त जान पड़ा। भगवान शंकर का जो तेज था उससे देवी का मुख प्रकट हुआ। यमराज के तेज से उनके बाल बने। विष्णु भगवान के तेज से उनकी भुजाएं उत्पन्न हुई। चंद्रमा के तेज से दोनों स्तन, इंद्र के तेज से कटि प्रदेश का प्रादुर्भाव हुआ। वरुण के तेज से जंघाएं और पिंडली तथा पृथ्वी के तेज से नितंब भाग प्रकट हुआ। ब्रह्मा जी के तेज से दोनों चरण और सूर्य के तेज से उनकी अंगुलियां हुई। वसुओं के तेज से हाथों की अंगुलियां और कुबेर के तेज से नासिका प्रकट हुई। उस देवी के दांत प्रजापति के तेज से, तीनों नेत्र अग्नि के तेज से प्रकट हुए। उनकी बोहें संध्या एवं कान वायु के तेज से उत्पन्न हुए थे। इसी प्रकार अन्यान्य देवताओं के तेज से भी उस कल्याणमयी देवी का आविर्भाव हुआ।
तदंतर समस्त देवताओं के तेज पुंज से प्रकट हुई उस देवी को देखकर महिषासुर के सताए हुए सभी देवता बड़े प्रसन्न हुए। पिनाकधारी भगवान शंकर ने अपने शूल से एक शूल निकाल कर उन्हें दिया। भगवान विष्णु ने अपने चक्र से एक चक्र उत्पन्न करके भगवती को अर्पण किया। वरुण ने शख शंख भेंट किया। अग्नि ने उन्हें अपनी शक्ति दी। वायु ने धनुष और बाण से भरे हुए तरकश प्रदान किए। सहस्त्र नेत्रों वाले देवराज इंद्र ने अपने वज्र से एक वज्र उत्पन्न करके उन्हें दिया। ऐरावत हाथी से उतार कर एक घंटा भी प्रदान किया। यमराज ने कालदंड से दंड, वरुण ने पाश, प्रजापति ने स्फटिक की माला, ब्रह्मा जी ने कमंडलू भेंट किया। सूर्य ने देवी के समस्त रोमकूपों में अपनी किरणों का तेज भरा। काल ने उन्हें चमकती हुई ढाल और तलवार दी। क्षीर समुद्र ने उज्जवल हार तथा कभी जीर्ण न होने वाले दिव्य वस्त्र भेंट किए। साथ ही उन्होंने दिव्य चूड़ामणि, दो कुंडल कड़े, उज्जवल अर्धचंद्र, सब बाहुओं के लिए केयर, दोनों चरणों के लिए निर्मल नूपुर, गले की सुंदर हंसली और सभी अंगुलियों में पहनने के लिए रत्नों से भरी हुई अंगूठियां भी दी। विश्वकर्मा ने उन्हें अत्यंत निर्मल फरसा भेंट किया, साथ ही अनेक प्रकार के अस्त्र अभेद कवच दिए। इनके सिवा मस्तक और वक्ष स्थल पर धारण करने के लिए कभी न कुमलाने वाले कमलों की माला दी। जलधि ने उन्हें सुंदर कमल का फूल भेंट किया। हिमालय ने सवारी के लिए सिंहें और भांति भांति के रत्न समर्पित किए। धनाध्यक्ष कुबेर ने मधु से भरा हुआ पान पात्र दिया। संपूर्ण नागों के राजा शेष ने जो इस धरती को धारण करते हैं, बहुमूल्य मणियों से विभूषित नागहार भेंट किया। इसी प्रकार अन्य देवताओं ने भी आभूषण और अस्त्र शस्त्र देकर देवी का सम्मान किया। तत्पश्चात उन्होंने बारंबार अट्टहास पूर्वक उच्च स्वर से गर्जना की। उनके भयंकर नाद से संपूर्ण आकाश गूंज उठा। देवी का वह अत्यंत उच्च स्वर से किया हुआ सिंहनाद कहीं समा न सका। आकाश उसके सामने छोटा प्रतीत होने लगा। उससे बड़े जोर की प्रतिध्वनि हुई, जिससे संपूर्ण विश्व में हलचल मच गई और समुद्र कांप उठे। पृथ्वी डोलने लगी, समस्त पर्वत हिलने लगे। उस समय देवताओं ने अत्यंत प्रशंसा प्रसन्नता के साथ सिंह वाहिनी भवानी से कहा कि हे देवी, आपकी जय हो। साथ ही महर्षियों ने भी भक्ति भाव से विनम्र होकर उनका स्तवन किया। संपूर्ण त्रिलोकी को क्षोभग्रस्त देखकर दैत्यगण अपनी समस्त सेना को कवच आदि से सुसज्जित कर हाथों में हथियार लेकर सहसा उठ खड़े हुए। उस समय महिषासुर ने बड़े क्रोध में भरकर कहा कि ये क्या हो रहा है। फिर वह संपूर्ण असुरों से घिरकर उस सिंहनाद की ओर लक्ष्य करके दौड़ा। वहां पहुंचकर उसने देवी को देखा जो अपनी प्रभा से तीनों लोकों को प्रकाशित कर रही थी। उनके चरणों के भार से वह दबी जा रही थी पृथ्वी। माथे के मुकुट से आकाश में रेखा सी एक खींची जा रही थी तथा वे अपने धनुष की टंकार से सातों पातालों को क्षुब्ध किए हुए थी।
देवी अपनी हजारों भुजाओं से संपूर्ण दिशाओं को आच्छादित करके खड़ी थी। तदंतर उनके साथ दैत्यों का भयंकर युद्ध छिड़ा। नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्रों के प्रहार से संपूर्ण दिशाएं उद्भासित होने लगी। चिक्षुर नाम का महान असुर महिषासुर का नायक था। वह देवी के साथ युद्ध करने लगा। अन्य दैत्यों की चतुरंगिणी सेना साथ लेकर चामर भी लड़ने लगा। साठ हजार हाथ रथियों के साथ उदग्र नाम का महादैत्य भी वहां लड़ाई करने लगा। एक करोड़ रथियों को साथ लेकर महाहनु नामक दैत्य भी युद्ध करने लगा, जिसके रोए तलवार के समान तीखे थे। वह असिलोमा नामक महादैत्य पांच करोड़ रथी सैनिकों सहित युद्ध में आ डटा। साठ लाख रथियों से घिरा हुआ बाष्कल नाम का दैत्य भी उस युद्ध भूमि में देवी से लड़ने लगा। परिवारित नामक एक राक्षस हाथी पर सवार होकर घुड़सवारों के अनेक दलों तथा एक करोड़ रथियों की सेना लेकर युद्ध करने लगा। बिड़ाल नामक दैत्य पांच अरब रथियों से घिरकर लोहा लेने लगा। इनके अतिरिक्त और भी हजारों महादैत्य रथ और हाथी घोड़ों की सेना लेकर देवी के साथ युद्ध करने लगे। स्वयं महिषासुर उस रणभूमि में कोटि कोटि सहस्त्र रथ, हाथी और घोड़ों से सेना से घिरा हुआ खड़ा था। वे दैत्य देवी के साथ तोमर, भिंदीपाल, शक्ति, मूसल, खड़ग, परशु, पटिश आदि अस्त्र शस्त्रों का प्रहार करते हुए युद्ध कर रहे थे। कुछ दैत्यों ने उन पर शक्ति का प्रहार किया, कुछ ने पाश फेंके तथा कुछ दूसरे दैत्यों ने खड़ग प्रहार करके देवी को मार डालने का उद्योग किया। देवी ने भी क्रोध में भरकर खेल ही खेल में उनके अस्त्र शस्त्रों की वर्षा करके दैत्यों के समस्त अस्त्र शस्त्र काट डाले। उनके मुख पर परिश्रम और थकावट रंच मात्र भी नहीं थी। देवता और ऋषि उनकी स्तुति करते थे और वे भगवती परमेश्वरी दैत्यों के शरीरों पर अस्त्र शस्त्र की वर्षा करती रही। दैत्य का वाहन सिंह भी क्रोध में भरकर गर्दन के बालों को हिलाता हुआ असुरों की सेना में इस प्रकार विचरने लगा, मानो वन में दावानल फैल रहा हो। रणभूमि में दैत्यों के साथ युद्ध करती हुई अंबिका देवी ने जितने निश्वास छोड़े वे तत्काल सैकड़ों हजारों गणों के रूप में प्रकट हो गए और परशु, बिंदीपाल, खड़ग, पटिश आदि अस्त्रों द्वारा असुरों का सामना करने लगे। देवी की शक्ति से बढ़े हुए वे गण असुरों का नाश करते हुए नगाड़ा, शंख आदि बजाने लगे। उस संग्राम महोत्सव में कितने ही गण मृदंग बजा रहे थे। तदंतर देवी ने त्रिशूल से, गदा से, शक्ति की वर्षा से और खड़ग आदि से सैकड़ों महादैत्यों का संहार कर डाला। कितनों को घंटे के भयंकर नाद से मूर्छित करके मार गिराया। बहुतेरे दैत्यों को पाश से बांधकर धरती पर घसीटा। कितने ही दैत्य उनकी तीक्ष्ण तलवार की मार से दो टुकड़े हो गए। कितनों की कितनों की ही गदा की चोट से घायल होकर पृथ्वी पर सो गए और वो मारे गए। कितने को ही मुसल की मार से आहत होकर रक्त वमन करने लगे। कुछ दैत्य शूल से छाती फट जाने के कारण पृथ्वी पर ढेर हो गए। उस रण संग्राम में बाण समूह की वृष्टि से कितने ही असुरों की कमर टूट गई।
बाज की तरह झपटने वाले देव पीड़क दैत्यगण अपने प्राणों से हाथ धोने लगे। किन्हीं की बाहें छिन्न भिन्न हो गई, कितनों की गर्दनें कट गई, कितने ही दैत्यों के मस्तक कट कट कर गिरने लगे। कुछ दैत्यों के शरीर मध्य भाग से ही विदर्ण हो गए थे। कितने ही महादैत्य जांघ फट जाने के कारण पृथ्वी पर गिर पड़े। कितनों को ही देवी ने एक बांह, एक पैर, एक नेत्र वाले करके दो टुकड़ों में चीर डाला। कितने ही दैत्य मस्तक कट जाने पर धरती पर उठ जाते थे, फिर से खड़े हो जाते थे और धड़ के रूप में ही लड़ाई करते थे। कुछ कदम्ब युद्ध के बाजों की लय पर नाचते थे और कितने ही बिना सिर के धड़ हाथों में खड़ग शक्ति और ऋषि लेकर दौड़ते थे और दूसरे महादैत्य अभी ठहरो ठहरो ऐसा कहते हुए देवी को युद्ध के लिए ललकारते थे। जहां वह घोर संग्राम हुआ वहां की धरती देवी के गिराए हुए रथ, हाथी, घोड़े और असुरों की लाशों से ऐसे पट गई कि वहां चलना फिरना भी असंभव हो गया था। दैत्यों की सेना में हाथी, घोड़े और असुरों के शरीरों की इतनी अधिक मात्रा में रक्तपात हुआ था कि थोड़ी देर में वहां खून की बड़ी बड़ी नदियां बहने लगी। जगदम्बा ने असुरों की विशाल सेना को क्षण भर में नष्ट कर दिया। ठीक उसी तरह जैसे तृण और काठ के भारी ढेर को आग कुछ ही देर में भस्म कर देती है और वह सिंह भी गर्दन के बालों को हिला हिला कर जोर जोर से गर्जना करता हुआ दैत्यों के शरीरों से मानो उस प्रकार प्राण चुन लेता था। वहां देवी के गणों ने भी उन महादैत्यों के साथ युद्ध किया, जिससे आकाश में खड़े हुए देवता बड़े प्रसन्न हुए और फूल बरसाने लगे। महिषासुर सेना का संहार नामक दूसरा अध्याय समाप्त। ऋषि कहते हैं कि दैत्यों की सेना का इस प्रकार संहार होते देखकर महादैत्य सेनाधिपति चिक्षुर क्रोध में भरकर अंबिका देवी से युद्ध करने के लिए आगे बढ़ा। वह असुर रणभूमि में देवी के ऊपर इस प्रकार बाणों की वर्षा करने लगा जैसे बादल मेरुगिरी के शिखर पर पानी की धार बरसा रहा हो। तब देवी ने अपने बाणों से उसके बाण समूह को अनायास ही काटकर उसके घोड़ों और सारथी को भी मार डाला। साथ ही उसके धनुष तथा अत्यंत ऊंची ध्वजा को भी तत्काल काट गिराया। धनुष कट जाने पर उसके अंगों को अपने बाणों से बींध डाला। धनुष, रथ, घोड़े और सारथी के नष्ट हो जाने पर वह असुर ढाल और तलवार लेकर देवी की तरफ दौड़ा। उसने तीखी धार वाली तलवार से सिंह के मस्तक पर चोट करके देवी की भी बाईं भुजा में बड़े वेग से प्रहार किया। हे राजन, देवी की बांह पर पहुंचते ही वह तलवार टूट गई। फिर तो क्रोध से लाल आंखें करके उस राक्षस ने शूल हाथ में लिया और उसे उस महादैत्य ने भगवती भद्रकाली के ऊपर चलाया। वह शूल आकाश से गिरते हुए सूर्यमंडल की भांति अपने तेज से प्रज्वलित हो उठा।
उस शूल को अपनी तरफ आते देखकर देवी ने भी शूल का प्रहार किया। उससे राक्षस के शूल के सैकड़ों टुकड़े हो गए। साथ ही महादैत्य चिक्षुर की भी धज्जियां उड़ गई और वह प्राणों से हाथ धो बैठा। महिषासुर सेनापति उस पराक्रमी चिक्षुर के मर जाने पर देवताओं को पीड़ा देने वाला चामर हाथी पर चढ़कर आया। उसने भी देवी के ऊपर शक्ति का प्रहार किया, किंतु जगदम्बा ने अपनी हुंकार से ही आहत एवं निष्प्रभ करके तत्काल उसे भूमि पर गिरा दिया। शक्ति टूटकर गिरी हुई देखकर चामर को बड़ा क्रोध आया। उसने शूल चलाया, किंतु देवी ने उसे भी अपने बाणों द्वारा काट डाला। इतने में देवी का सिंह उछलकर हाथी के मस्तक पर चढ़ बैठा। उस दैत्य के साथ खूब जोर लगाकर बाहु युद्ध करने लगा। वे दोनों लड़ते लड़ते हाथी से पृथ्वी पर आ गए और अत्यंत क्रोध में भरकर एक दूसरे पर बड़े भयंकर प्रहार करते हुए लड़ने लगे। तदनंतर सिंह बड़े वेग से आकाश की ओर उछला। उधर से गिरते समय उसने पंजों की मार से चामर का सर धड़ से अलग कर दिया। इसी प्रकार उदग्र भी शिला और वृक्ष आदि की मार खाकर रणभूमि में देवी के हाथों मारा गया। कराल भी दांतों, मुक्कों, थप्पड़ों की चोट से धराशायी हो गया। क्रोध में भरी हुई देवी ने गदा की चोट से उद्दत का कचूमर निकाल दिया। भिंदीपाल से वाष्कल को, बाणों से ताम्र और अंधक को मौत के घाट उतार दिया। तीन नेत्रों वाली परमेश्वरी ने त्रिशूल से उगाश्रय, उग्रवीर्य तथा महाहनु नामक दैत्यों को मार डाला। तलवार की चोट से विडाल के मस्तक को धड़ से काट गिराया। दुर्धर और दुर्मुख इन दोनों को भी अपने बाणों से यमलोक को भेज दिया। इस प्रकार अपनी सेना का संहार होते देखकर महिषासुर ने भैंसे का रूप धारण करके देवी के गणों को त्रास देना आरंभ किया। किसी को थथुन के चोट मारकर, किसी के ऊपर खुरों का प्रहार करके, किन्हीं किन्हीं को पूंछ से चोट पहुंचाकर और कुछ को सींगों से विदीर्ण करके, कुछ गणों को वेग से, कुछ को सिंहनाद से और कुछ को चक्कर देकर और कितनों को ही निश्वास वायु के झोंकों से धराशायी कर दिया। इस प्रकार गणों की सेना को गिराकर वह असुर महादेवी के सिंह को मारने के लिए झपटा। इससे जगदम्बा को बड़ा क्रोध हुआ। उधर महापराक्रमी महिषासुर भी क्रोध में भरकर धरती को खुरों से खोदने लगा। वह सींगों से ऊंचे ऊंचे पर्वतों को उठाकर फेंकने लगा और गर्जने लगा। उसके वेग से चक्कर देने के कारण पृथ्वी क्षुब्ध होकर फटने लगी। उसकी पूंछ से टकराकर समुद्र सब ओर से धरती को डुबोने लगा। हिलते हुए सींगों के आघात से विदीर्ण होकर बादलों के टुकड़े हो गए। उसके श्वास की प्रचंड वायु के वेग से उड़े हुए सैकड़ों पर्वत आकाश से गिरने लगे। इस प्रकार क्रोध में भरकर उस महादैत्य को अपनी ओर आते देखकर चंडिका ने उसका वध करने के लिए महान क्रोध किया। उन्होंने पाश फेंककर उस महान असुर को बांध लिया। उस महासंग्राम में बंध जाने पर उसने भैंसे का रूप त्याग दिया और तत्काल सिंह के रूप में प्रकट हुआ।
उस अवस्था में जगदम्बा ने जो ही उसका मस्तक काटने के लिए उद्यत हुई, त्यों ही वह खड़गधारी पुरुष के रूप में दिखाई देने लगा। तब देवी ने वर्षा, बाणों की वर्षा करके ढाल और तलवार के साथ उस पुरुष को भी बींध डाला। इसके बाद वह गजराज के रूप में परिणित हो गया तथा अपनी सूंड से देव, देवी के विशाल सिंह को खींचने और गरजने लगा। खींचते समय देवी ने तलवार से उसकी सूंड काट डाली। तब महादैत्य ने पुनः भैंसे का रूप धारण कर लिया और पहले की भांति चराचर प्राणियों से तीनों लोगों को व्याकुल करने लगा। तब क्रोध में भरी हुई जगदम्बा चंडी का बारंबार उत्तम मधु का पान करने और आंखें लाल करके हंसने लगी। उधर वह बल और पराक्रम के मद से उन्मत्त हुआ राक्षस गरजने लगा और सींगों से चंडी के ऊपर पर्वत फेंकने लगा। उस समय देवी ने अपने बाणों के समूह से उसके फेंके हुए पर्वतों को चूर्ण कर दिया और बोली कि ओ मूढ़, जब तक मैं मधु पीती हूँ तब तक तुम क्षण भर गरज ले। मेरे हाथों से तेरी मृत्यु हो जाने पर शीघ्र ही देवता अब गर्जना करेंगे। यूं कहकर देवी उछली और महादैत्य के ऊपर चढ़ गई। उन्होंने पैर से उसे दबाकर शूल से उसके कंठ में आघात किया। पैर से दबा होने पर भी महिषासुर अपने मुख से दूसरे रूप में बाहर आने लगा। अभी आधे शरीर से वह बाहर निकलने पाया था कि देवी ने अपने प्रभाव से उसे रोक दिया। आधा निकला होने पर भी महादैत्य देवी से युद्ध करने लगा। तब देवी ने बहुत बड़ी तलवार से उसका मस्तक काट गिराया। फिर तो हाहाकार करती हुई दैत्यों की सारी सेना भाग गई और संपूर्ण देवता अत्यंत प्रसन्न हो गए। अब देवताओं ने दिव्य महर्षियों के साथ दुर्गा देवी का स्तवन किया। गंधर्वराज गाने लगे, अप्सराएं नृत्य करने लगी। इस प्रकार से मार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मनवंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में महिषासुर वध नामक तीसरा अध्याय पूर्ण हुआ। जय कहते हैं कि अत्यंत पराक्रमी दुरात्मा महिषासुर तथा उसकी दैत्य सेना के देवी के हाथों से मारे जाने पर इंद्र आदि देवता प्रणाम करने के लिए गर्दन तथा कंधे झुकाकर उन भगवती दुर्गा का उत्तम वचनों से स्तवन करने लगे। उस समय उनके सुंदर अंगों में अत्यंत हर्ष के कारण रोमांच हो आया था। देवता बोले कि संपूर्ण देवताओं की शक्ति का समुदाय ही जिनका स्वरूप है तथा जिन देवी ने अपनी शक्ति से संपूर्ण जगत को व्याप्त कर रखा है, समस्त देवताओं और महर्षियों की पूजनीय उन जगदम्बा को हम भक्तिपूर्वक नमस्कार करते हैं, वे हमारा कल्याण करें। जिनके अनुपम प्रभाव और बल का वर्णन करने में भगवान शेषनाग, ब्रह्मा जी तथा महादेव जी भी समर्थ नहीं हैं, वे भगवती चंडी का संपूर्ण जगत का पालन एवं अशुभ भय का नाश करने का विचार करें, जो पुण्यात्माओं के घरों में स्वयं ही लक्ष्मी रूप से, पापियों के यहाँ दरिद्रता रूप से, शुद्ध अंतःकरण वाले पुरुषों के हृदय में बुद्धि रूप से, सतपुरुषों में श्रद्धा रूप से तथा कुलीन मनुष्य में लज्जा रूप से निवास करती हैं, उन आप भगवती दुर्गा को हम नमस्कार करते हैं। हे देवी, आप संपूर्ण विश्व का पालन कीजिए।
हे देवी, आपके इस अचिंत्य रूप का, असुरों का नाश करने वाले भारी पराक्रम का तथा समस्त देवताओं और दैत्यों के समक्ष युद्ध में प्रकट हुए आपके अद्भुत चरित्रों का हम किस प्रकार वर्णन करें। आप संपूर्ण जगत की उत्पत्ति में कारण हैं। आप में सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण ये तीनों गुण मौजूद हैं, तो भी दोषों के साथ आपका संसर्ग नहीं जान पड़ता। भगवान विष्णु और महादेव जी आदि देवता भी आपका पार नहीं पाते। आप ही सबका आश्रय हैं। ये समस्त जगत आपका अंशभूत है, क्योंकि आप सबकी आदिभूत अव्यकृता परा प्रकृति हैं। हे देवी, संपूर्ण यज्ञों में जिसके उच्चारण से सब देवता तृप्ति का लाभ करते हैं, वह स्वाहा आप ही हैं। इसके अतिरिक्त आप पितरों की भी तृप्ति का कारण हैं, अतएव सब लोग आपको स्वधा भी कहते हैं। हे देवी, जो मोक्ष की प्राप्ति का साधन है, अचिंत्य महाव्रत स्वरूपा हैं, समस्त दोषों से रहित जितेंद्रिय तत्व को ही सार वस्तु मानने वाले तथा मोक्ष की अभिलाषा रखने वाले मुनिजन जिनका अभ्यास करते हैं, वह भगवती पराविद्या आप ही हैं। आप शब्द स्वरूपा हैं, अत्यंत निर्मल ऋग्वेद, यजुर्वेद तथा उद्गीत के मनोहर पदों के पाठों से युक्त सामवेद का आधार भी आप ही हैं। हे देवी, तीनों वेद और छहों ऐश्वर्यों से युक्त हैं आप। इस विश्व की उत्पत्ति और पालन के लिए आप ही वार्ता रूप में प्रकट हुई हैं। आप संपूर्ण जगत की घोर पीड़ा को नाश करने वाली हैं। हे देवी, जिसमें समस्त शास्त्रों के सार का ज्ञान होता है, वह मेधा शक्ति आप ही हैं। दुर्गम भवसागर से पार उतरने वाली नौका रूपी दुर्गा देवी भी आप हैं। आपकी कहीं भी आसक्ति नहीं है। कैटभ के शत्रु भगवान विष्णु के वक्ष स्थल में एकमात्र निवास करने वाली भगवती लक्ष्मी तथा भगवान चंद्रशेखर द्वारा सम्मानित गौरी देवी आप ही हैं। आपका मुख मंद मुस्कान से सुशोभित निर्मल पूर्ण चंद्रमा के बिंब का अनुकरण करने वाला है और उत्तम सुवर्ण की मनोहर कांति से कमनीय है, तो भी उसे देखकर महिषासुर को क्रोध हुआ। सहसा ही उसने आप पर प्रहार किया। ये बड़े आश्चर्य की बात है। हे देवी, वही मुख जब क्रोध से युक्त होने पर उदयकाल के चंद्रमा की भांति लाल और तनी हुई भौहों के कारण विकराल हो उठा, तब उसे देखकर महिषासुर के प्राण तुरंत नहीं निकल गए। यह उससे भी बढ़कर आश्चर्य की बात है, क्योंकि क्रोध में भरे हुए यमराज को देखकर भला कौन जीवित रह सकता है। हे देवी, आप प्रसन्न होइए। परमात्मा स्वरूपा आपके प्रसन्न होने पर जगत का अभ्युदय होता है। क्रोध में भर जाने पर आप तत्काल ही कितने ही कुलों का संहार कर डालती हैं। यह बात अभी अनुभव में आई है, क्योंकि महिषासुर की यह विशाल सेना क्षण भर में आपके कोप से नष्ट हो गई।
सदा अभ्युदय प्रदान करने वाली आप जिन पर प्रसन्न होती हैं, वे ही देश में सम्मानित रहते हैं। उन्हीं को धन और यश की प्राप्ति होती है। उनका धर्म कभी भी शिथिल नहीं होता। वे ही अपने हष्ट पुष्ट स्त्री पुत्र और भृत्यों के साथ धन्य माने जाते हैं। हे देवी, आपकी कृपा से ही पुण्यात्मा पुरुष प्रतिदिन अत्यंत श्रद्धापूर्वक सदा सब प्रकार के धर्माकुल कर्म करते हैं और उसके प्रभाव से वह स्वर्गलोक में जाते हैं। इसलिए आप तीनों लोकों में निश्चय ही मन वांछित फल देने वाली हैं। माँ दुर्गे, आप स्मरण करने पर सब प्राणियों का भय हर लेती हैं और स्वस्थ पुरुषों द्वारा चिंतन करने पर आप उन्हें कल्याणमयी बुद्धि प्रदान करती हैं। दुख, दरिद्रता और भय हरने वाली देवी आपके सिवा दूसरी कौन है जिसका चित्त सबका उपकार करने के लिए सदा ही दयाद्र रहता हो। हे देवी, इन राक्षसों के मारने से संसार को सुख मिले तथा ये राक्षस चिरकाल तक नरक में रहने के लिए भले ही पाप करते रहे हों, इस समय संग्राम में मृत्यु को प्राप्त होकर वे स्वर्ग लोक चाहें, निश्चय ही यही सोचकर आप शत्रुओं का वध करती हैं। आप शत्रुओं पर शस्त्रों का प्रहार क्यों करती हैं? समस्त असुरों को दृष्टि पात मात्र से ही भस्म नहीं कर देती, यह भी एक रहस्य है। ये शत्रु भी हमारे शस्त्रों से पवित्र होकर उत्तम लोकों में जाएं। इस प्रकार उनके प्रति आपका विचार अत्यंत उत्तम रहता है। खड़ग के तेज पुंज की भयंकर दीप्ति से और आपके त्रिशूल के अग्रभाग से घनीभूत प्रभा से चौंधिया कर असुरों की आंखें फट नहीं गई, उसका यही कारण था कि वे मनोहर रश्मियों से युक्त चंद्रमा के समान आनंद प्रदान करने वाले आप इस, आपके इस सुंदर मुख का दर्शन करते थे। हे देवी, आपका शील दुराचारियों के बुरे बर्ताव को दूर करने वाला है। साथ ही एक ऐसा रूप है जो कभी चिंतन में भी नहीं आ सकता, जिसकी दूसरों से तुलना नहीं हो सकती, तथा आपका बल पराक्रम तो उन दैत्यों का भी नाश करने वाले हैं जो कभी देवताओं के पराक्रम को नष्ट कर चुके थे। इस प्रकार आपने शत्रुओं पर भी अपनी दया प्रकट की है। हे वरदायिनी देवी, आपके इस पराक्रम की किसके साथ तुलना हो सकती है? तथा शत्रुओं का भय देने वाला ऐसा मनोहर ऐसा रूप आपके सिवा और कहीं नहीं है। हृदय में कृपा, युद्ध में निष्ठुरता, ये दोनों बातें तीनों लोकों में केवल आपके भीतर ही, आप में ही देखी गई है। हे माता, आपने शत्रुओं का नाश करके इस समस्त त्रिलोकी की रक्षा की है। उन शत्रुओं को भी युद्ध भूमि में मारकर स्वर्गलोक पहुंचा दिया है तथा उन्मत्त दैत्यों से प्राप्त होने वाली हम लोगों की भय को दूर कर दिया है। आपको बार बार नमस्कार है। हे देवी, आप शूल से हमारी रक्षा करें। हे अंबिके, आप खड़ग से हमारी रक्षा करें। घंटा ध्वनि और धनुष टंकार से हम लोगों की रक्षा करें।
हे चंडी के पूर्व पश्चिम दक्षिण दिशा में आप हमारी रक्षा करें। हे ईश्वरी, आप अपने त्रिशूल को घुमाकर उत्तर दिशा में हमारी रक्षा करें। तीनों लोकों में आपके जो परम सुंदर और भयंकर रूप विचरते रहते हैं, उनके द्वारा भी आप हमारी इस भूलोक में रक्षा करें। हे अंबिके, आपके ही कर पल्लवों की शोभा पाने वाले खड़ग, शूल, गदा आदि जो अस्त्र हों, उन सब के द्वारा आप सब ओर से हम लोगों की रक्षा करें। ऋषि कहते हैं कि इस प्रकार जब देवताओं ने जगन माता दुर्गा की स्तुति की और नंदन वन के दिव्य पुष्पों और गंध चंदन आदि के द्वारा उनका पूजन किया, फिर सबने मिलकर भक्तिपूर्वक दिव्य धूपों की सुगंध निवेदन की, तब देवी ने प्रसन्न होकर देवताओं से कहा कि देवताओं, तुम सब लोग मुझसे जिस वस्तु की अभिलाषा रखते हो वह मांगो। तब देवताओं ने कहा कि हे भगवती, आपने हमारी इच्छा पूर्ण कर दी है, अब कुछ भी शेष नहीं है, क्योंकि हमारा यह शत्रु महिषासुर मारा गया। हे महेश्वरी, इतने पर भी याद यदि आप हमें वर देना चाहती हैं तो हम जब जब आपका स्मरण करें तब तब आप दर्शन देकर हम लोगों के महान कष्ट को दूर कर दिया करें। तथा प्रसन्न मुखी अंबिके, जो मनुष्य इन स्रोतों के द्वारा आपकी स्तुति करे उसे वित्त समृद्धि वैभव के साथ ही उसकी धन और स्त्री आदि संपत्ति को बढ़ाने के लिए सदा आप हम पर प्रसन्न रहें। ऋषि कहते हैं कि हे राजन, देवताओं ने जब अपने तथा जगत के कल्याण के लिए भद्रकाली को इस प्रकार प्रसन्न किया, तब वे तथास्तु कहकर वहीं अंतर्ध्यान हो गई। हे राजन, इस प्रकार पूर्व काल में तीनों लोकों का हित चाहने वाली देवी जिस प्रकार देवताओं के शरीर से प्रकट हुई वह सब कथा मैंने कही। और अब पुनः देवताओं का उपकार करने वाली देवी दुष्ट दैत्यों तथा शुंभ निशुंभ का वध करने एवं सब लोकों की रक्षा करने के लिए गौरी देवी के शरीर से जिस प्रकार प्रकट हुई वह प्रसंग सुनो, उसका मैं अब वर्णन कर। इसमें ऋषि कहते हैं कि पूर्व काल में शुंभ और निशुंभ नाम के असुरों ने अपने बल के घमंड में आकर शचीपति इंद्र के हाथ से तीनों लोकों का राज्य और यज्ञ भाग छीन लिए। वे ही दोनों सूर्य, चंद्रमा, कुबेर, यम और वरुण के अधिकारों का उपयोग करने लगे। वायु और अग्नि का कार्य भी वे ही करने लगे। उन दोनों ने सब देवताओं को अपमानित, राज्य भ्रष्ट, पराजित तथा अधिकारहीन करके स्वर्ग से निकाल दिया। उन दोनों महान असुरों से तिरस्कृत देवताओं ने अपराजिता देवी का स्मरण किया और सोचा कि जगदम्बा ने हम लोगों को वर दिया था कि आपत्ति काल में स्मरण करने पर मैं तुम्हारी सब आपत्तियों को तत्काल नष्ट कर दूंगी। यह विचार कर देवता गिरिराज हिमालय पर आए और वहां भगवती विष्णु माया की स्तुति करने लगे।
देवताओं ने कहा कि देवी को नमस्कार है, महादेवी शिवा को सर्वदा नमस्कार है, प्रकृति एवं भद्रा को प्रणाम है। हम लोग नियम पूर्वक जगदम्बा को नमस्कार करते हैं, रुद्रा को नमस्कार करते हैं, नित्या, गौरी और धात्री को बारंबार नमस्कार है। ज्योत्सनामयी चंद्र रूपिणी एवं सुख स्वरूपा देवी को सतत प्रणाम करते हैं। शरणागतों का कल्याण करने वाली वृद्धि एवं सिद्धि रूपा देवी को हम बारंबार नमस्कार करते हैं। नैरीति राजाओं की लक्ष्मी तथा सर्वाणी स्वरूपा आप जगदम्बा को बार बार नमस्कार है। दुर्गा, दुर्गपारा, सारा, सर्वकारिणी, ख्याति, कृष्णा, धुम्रा देवी को सदा नमस्कार है। अत्यंत सौम्य और अत्यंत रौद्र रूपा देवी को हम नमस्कार करते हैं। उन्हें हमारा बारंबार प्रणाम है। जगत की आधारभूता कृति देवी को बारंबार नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में विष्णु माया के नाम से कही जाती है, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार। जो देवी सब प्राणियों में चेतना कहलाती है, उनको बारंबार नमस्कार। जो देवी सब प्राणियों में बुद्धि रूप से स्थित है, उनको नमस्कार। जो देवी सब प्राणियों में निद्रा रूप में स्थित है, उनको बारंबार नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में क्षुधा रूप में स्थित है, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में छाया रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में शक्ति रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। उनको बारंबार नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में तृष्णा रूप में स्थित है, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में क्षमा रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में जाति रूप में स्थित है, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में लज्जा रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में शांति रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में श्रद्धा रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में कांति रूप में स्थित है, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में लक्ष्मी रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में वृत्ति रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में स्मृति रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में दया रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में तुष्टि रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में माता रूप में स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो देवी सब प्राणियों में भ्रांति रूप में से स्थित हैं, उनको नमस्कार है। जो जीवों के इंद्रिय वर्ग की अधिष्ठात्री देवी एवं सब प्राणियों में सदा व्याप्त रहने वाली उन व्याप्ति देवी को बारंबार नमस्कार है, जो देवी चैतन्य रूप से इस संपूर्ण जगत को व्याप्त करके स्थित है, उनको बारंबार नमस्कार है। पूर्व काल में अपने अभीष्ट की प्राप्ति होने से देवताओं ने जिनकी स्तुति की तथा देवराज इंद्र ने जिनका कई दिनों तक सेवन किया, वह कल्याण की साधनभूता ईश्वरी हमारा कल्याण और मंगल करे तथा सारी आपत्तियों का नाश कर डाले। उदंड दैत्यों से सताए हुए हम सभी देवता जिन परमेश्वरी को इस समय नमस्कार करते हैं तथा जो भक्ति से विनम्र पुरुषों द्वारा स्मरण की जाने पर तत्काल ही संपूर्ण विपत्तियों का नाश कर देती है, वे जगदम्बिका हमारा कष्ट दूर करें। ऋषि कहते हैं कि हे राजन, इस प्रकार जब देवता स्तुति कर रहे थे, उसी समय पार्वती देवी गंगा जी के जल में स्नान करने के लिए वहां आई। उन सुंदर बाहों वाली भगवती ने देवताओं से पूछा कि आप लोग यहाँ किसकी स्तुति कर रहे हैं? तब उन्हीं के शरीर कोश से प्रकट हुई शिवा देवी बोली कि शुंभ दैत्य से तिरस्कृत और युद्ध में निशुंभ से पराजित होकर यहाँ एकत्रित हुए ये समस्त देवता मेरी ही स्तुति कर रहे हैं। पार्वती जी के शरीर कोश से अंबिका का प्रादुर्भाव हुआ, इसलिए वे समस्त लोकों में कौशिकी कही जाती हैं। कौशिकी के प्रकट होने के बाद पार्वती देवी का शरीर काले रंग का हो गया, अतः वे हिमालय पर रहने वाली कालिका देवी के नाम से विख्यात हुई। तदंतर शुंभ निशुंभ के भृत्य चंड मुंड वहां आए। उन्होंने परम मनोहर रूप धारण करने वाली अंबिका देवी को देखा। फिर वे शुंभ के पास जाकर बोले कि महाराज, एक अत्यंत मनोहर स्त्री है जो अपनी दिव्य कांति से हिमालय को प्रकाशित कर रही है। वैसा उत्तम रूप कहीं किसी ने नहीं देखा होगा। हे असुरेश्वर, पता लगाइए वह देवी कौन है और उसे ले लीजिए। स्त्रियों में तो वह रत्न है, उसका अंग बड़े ही सुंदर हैं और वह अपने श्री अंगों की प्रभा से संपूर्ण दिशाओं को प्रकाशित कर रही है। वह अभी भी हिमालय पर मौजूद है, आप उसे देख सकते हैं। प्रभु, तीनों लोकों में मणि, हाथी, घोड़े जितने भी रत्न हैं वे सब इस समय आपके पास हैं। हाथियों में रत्नभूत ऐरावत, परिजात का वृक्ष, उच्चैःश्रवा घोड़ा, ये सब आपने इंद्र से ले लिया है। हंसों से जुता हुआ विमान आपके आंगन में है। यह रत्नभूत अद्भुत विमान जो पहले ब्रह्मा जी के पास था, अब आपके यहाँ है। यह महापद्म नामक निधि जो आप कुबेर से छीन लाए, समुद्र ने भी आपको किंजलकिनी नामक माला भेंट की है। वह केसरों से सुशोभित है और जिसके कमल कभी नहीं कुमलाते। सुवर्ण वर्षा करने वाला वरुण का छत्र भी आपके घर पर है। यह श्रेष्ठ रथ जो पहले प्रजापति के अधिकार में था, वो अब आपके पास है।
हे दैत्येश्वर, मृत्यु की उत्क्रांतिका नामक शक्ति भी आपने छीन ली है तथा वरुण का पाश, समुद्र में होने वाले सब प्रकार के रत्न आपके भाई निशुंभ के पास हैं। अग्नि ने भी स्वतः शुद्ध किए हुए दो वस्त्र आपकी सेवा में अर्पित किए हैं। हे दैत्यराज, इस प्रकार जब सभी रत्न आपके पास हैं तो स्त्रियों में वह रत्न रूप कल्याणमयी देवी आप उसे अपने अधिकार में क्यों नहीं लेते? चंडमुंड का यह वचन सुनकर शुंभ ने महादैत्य सुग्रीव को दूत बनाकर देवी के पास भेजा और कहा कि तुम मेरी आज्ञा से उसके सामने ये ये बातें करना, ऐसे उपाय करना जिससे वह प्रसन्न होकर शीघ्र यहाँ आ जाए। वह दूत पर्वत के रमणीय प्रदेश में जहाँ देवी मौजूद थी वहाँ गया और मधुर स्वरों में बोला कि देवी, दैत्यराज शुंभ इस समय तीनों लोकों के परमेश्वर हैं। मैं उनका भेजा हुआ दूत हूँ और तुम्हारे पास आया हूँ। उनकी आज्ञा सदा सब देवता एक स्वर में मानते हैं, कोई उसका उल्लंघन नहीं कर सकता। वे संपूर्ण देवताओं को परास्त कर चुके हैं। उन्होंने आपके लिए जो संदेश दिया है वह सुने। संपूर्ण त्रिलोकी मेरे अधिकार में है, देवता भी मेरी आज्ञा के अधीन चलते हैं। संपूर्ण यज्ञों के भागों को मैं ही पृथक पृथक भोगता हूँ। तीनों लोकों में जितने श्रेष्ठ रत्न हैं वे मेरे अधिकार में हैं। देवराज इंद्र का वाहन ऐरावत जो हाथियों में रत्न के समान है वह मैंने ले लिया है। क्षीर सागर मंथन से उत्पन्न अश्वरत्न उच्चैश्रवा वो भी देवताओं से मैंने ले लिया है। हे सुंदरी, उनके सिवा जितने भी रत्न भूत पदार्थ देवताओं, गंधर्वों और नागों के पास थे वे सब मेरे पास हैं। हे देवी, हम लोग तुम्हें संसार में स्त्रियों में रत्न मानते हैं, अतः तुम हमारे पास आओ, क्योंकि हम ही रत्नों का उपभोग करने वाले हैं। हे सुंदरी, तुम मेरे या मेरे पराक्रमी भाई निशुंभ की सेवा में आ जाओ, क्योंकि तुम रत्न स्वरूपा हो। मेरा वर्ण करने से तुम्हें महान ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। अपनी बुद्धि से यह विचार कर मेरी पत्नी बनो। दूत के ये कहने पर कल्याणमयी भगवती देव दुर्गा देवी, जो इस जगत को धारण करती हैं, मन ही मन मुस्काई और बोली कि दूत, तुमने सत्य कहा है, इसमें कुछ भी मिथ्या नहीं है। शुंभ तीनों लोकों का स्वामी है और निशुंभ भी उसके समान पराक्रमी है, किंतु इस संबंध में मैंने जो प्रतिज्ञा ली है उसे मिथ्या कैसे करूं? मैंने अपनी अल्प बुद्धि के कारण जो प्रतिज्ञा बहुत पहले कर ली थी उसे सुनो। जो संग्राम में मुझे जीत लेगा, जो मेरे अभिमान को चूर्ण कर देगा तथा संसार में जो मेरे समान बल वाला होगा वही मेरा स्वामी होगा। इसलिए तुम जाओ, शुंभ निशुंभ महादैत्य यहाँ अवश्य पधारें और जीत कर मेरा पाणी ग्रहण करें, तो ही मैं उनके पास आ सकती हूँ। दूत बोला कि हे देवी, तुम घमंड में भरी हुई जो ऐसी बातें कर रही हो। तीनों लोकों में ऐसा कौन पुरुष होगा जो शुंभ निशुंभ के सामने खड़ा हो सके? हे देवी, अन्य दैत्यों के सामने सारे देवता युद्ध में नहीं ठहर सकते, तुम अकेली स्त्री होकर कैसे ठहर सकती हो?
जिन शुंभ निशुंभ आदि दैत्यों के सामने इंद्र आदि देवता भी खड़े नहीं हो सके, उनके सामने तुम स्त्री होकर कैसे जाओगी? इसलिए तुम मेरे कहने से ही शुंभ निशुंभ के पास चले जाओ। ऐसा कहने से तुम्हारे गौरव की रक्षा होगी, अन्यथा जब वे केश पकड़कर तुम्हें घसीटेंगे तब तुम्हें अपनी प्रतिष्ठा खोकर जाना पड़ेगा। देवी ने कहा कि तुम्हारा कहना ठीक है, शुंभ बलवान है और निशुंभ भी पराक्रमी है, किंतु मैं क्या करूं? मैंने जो प्रतिज्ञा कर ली है तो वो मैं झुठला नहीं सकती। अब तुम जाओ, जैसा मैंने कहा है वैसा ही करो, फिर वे जैसा उचित पड़े करें। माँ भगवती की असीम अनुकंपा से durga saptshati का पांचवा अध्याय समाप्त हुआ। ऋषि कहते हैं कि देवी के वचन सुनकर दूत को बड़ा आश्चर्य हुआ।
जय माँ दुर्गा।
वह तुरंत ही दैत्यराज शुंभ के पास गया और उसने सारा समाचार विस्तार पूर्वक कह सुनाया। दूत के उस वचन को सुनकर शुंभ बड़ा ही कुपित हुआ और उसने दैत्य सेनाधिपति ध्रुमलोचन से कहा कि हे ध्रुमलोचन, तुम शीघ्र ही सेना लेकर जाओ और उस दुष्टा के केश पकड़कर घसीटते हुए यहाँ ले आओ। उसकी रक्षा करने के लिए यदि कोई और वहां खड़ा हो, चाहे वो देवता हो, यक्ष हो, गंधर्व हो, उसे अवश्य ही मार डालना। ऋषि कहते हैं कि शुंभ के इस प्रकार आज्ञा देने पर धूम्रलोचन नाम का दैत्य साठ हजार असुरों की सेना लेकर तुरंत ही वहां से चला और हिमालय पर पहुंचकर उसने देवी को देखा तो ललकार कर कहा, अरे तू जल्दी से शुंभ निशुंभ के पास चल। यदि इस समय प्रसन्नता पूर्वक मेरे स्वामी के पास नहीं जाएगी तो मैं बलपूर्वक घसी बालों को घसीट कर तुझे यहाँ से ले चलूंगा। देवी ने कहा कि तुम्हें दैत्यों के राजा ने भेजा है, तुम स्वयं भी बलवान हो और तुम्हारे साथ विशाल सेना भी है। ऐसी दशा में यदि तुम मुझे बलपूर्वक ले चलोगे तो मैं क्या कर सकती हूँ? देवी के यूं कहने पर असुर धूम्रलोचन उसकी ओर दौड़ा। तब अंबिका ने हम्म शब्द के उच्चारण मात्र से ही उसे भस्म कर दिया। फिर तो क्रोध में भरी हुई दैत्यों की विशाल सेना और अंबिका ने एक दूसरे पर तीखे सहायकों, शक्तियों और फरसों की वर्षा आरंभ कर दी। इतने में ही देवी का वाहन सिंह क्रोध में भरकर भयंकर गर्जना करता हुआ, बालों को हिलाता हुआ असुरों की सेना में कूद पड़ा। उसने कुछ दैत्यों को पंजे की मार से, कितनों को ही जबड़े से, कितनों ही महादैत्यों को पटक कर अपनी होठ की दाढ़ों से घायल करके मार डाला। उस सिंह ने अपने नखों से कितनों के पेट फाड़ डाले और थप्पड़ मारकर कितनों के ही सिर धड़ से अलग कर दिए। कितनों की भुजाएं और मस्तक काट डाले तथा अपनी गर्दन के बालों को हिलाते हुए उसने दूसरे दैत्यों के पेट फाड़कर उनका रक्त चूस लिया। अत्यंत क्रोध में भरे हुए देवी के उस वाहन महाबली सिंह ने क्षण भर में ही असुरों की सारी सेना का संहार कर डाला।
शुंभ ने जब सुना कि देवी ने धूम्रलोचन और उसकी सेना को मार डाला है तो दैत्यराज को बड़ा क्रोध हुआ। उसके होठ कांपने लगे। उसने चंड मुंड नाम के दो महादैत्यों को आज्ञा दी कि हे चंड मुंड, तुम लोग बहुत बड़ी सेना लेकर जाओ और उस देवी को पकड़कर यहाँ शीघ्रता से ले आओ। यदि उसे लाने में किसी प्रकार का संदेह हो तो युद्ध में सब प्रकार के अस्त्र शस्त्रों और समस्त आसुरी सेना का प्रयोग करके उसकी हत्या कर देना। उसकी हत्या होने के बाद और उसके सिंह के मारे जाने पर उस अंबिका को पकड़कर बांधकर यहाँ पर लेकर आना। दुर्गा सप्तशती के छठे अध्याय का समापन हुआ। अब हम सुनेंगे सातवें अध्याय को। आप मन लगाकर इसे सुनिए। ऋषि कहते हैं कि तब शुंभ की आज्ञा पाकर चंड और मुंड नाम के दैत्य चतुरंगिणी सेना के साथ अस्त्र शस्त्रों से सुशोभित होकर चल दिए। फिर गिरिराज हिमालय के सुवर्णमय ऊँचे शिखर पर पहुंचकर जब उन्होंने सिंह पर बैठी हुई देवी को देखा, तब उन्होंने देखा कि वे मंद मंद मुस्कुरा रही हैं। उन्हें देखकर दैत्य तत्परता से उन्हें पकड़ने के लिए प्रयास करने लगे। किसी ने धनुष तान लिया, किसी ने तलवार संभाल ली और कुछ लोग देवी के पास खड़े हो गए। तब अंबिका ने उन शत्रुओं के प्रति बड़ा क्रोध किया और उस समय क्रोध के कारण उनका मुँह काला पड़ गया, ललाट में बोही टेढ़ी हो गई और वहाँ से विकराल रूपमुखी काली प्रकट हुई, जो तलवार और पाश लिए हुए खड़ी थी। वे विचित्र खड़ंग धारण किए हुए चीते के चर्म की साड़ी पहनकर नरमुंडों की माला से विभूषित थी। उनके शरीर का मांस सूखा हुआ था, केवल हड्डियों का ढांचा था, जिसे देखकर वे बड़ी भयानक जान पड़ती थी। उनका मुख बड़ा ही विशाल था, जीभ लपलपाने के कारण वो और भी डरावनी हो रही थी। उनकी आँखें भीतर की ओर धंसी हुई थी और वो लाल थी। वे अपने भयंकर गर्जना से संपूर्ण दिशाओं को गुंजा रही थी। बड़े बड़े दैत्यों का वध करते हुए कालिका देवी बड़े वेग से दैत्यों की सेना पर कूद पड़ी और उनका भक्षण करने लगी। वे पार्श्व रक्षकों, अंकुशधारी महावतों, योद्धाओं और घंटा सहित कितने ही हाथियों को एक हाथ से पकड़कर मुँह में डाल लेती थी। इस प्रकार घोड़े, रथ सारथी के साथ रथी सैनिकों को मुँह में डालकर बड़े भयानक रूप से चबा डालती थी। किसी के बाल पकड़ लेती, किसी का गला दबा देती, किसी को पैरों से कुचल डालती थी और किसी को छाती के मुक्के मारकर उनको गिरा डालती थी। असुरों के छोड़े हुए जो बड़े बड़े अस्त्र शस्त्र थे वे मुँह से ही पकड़ लेती थी और रोष में भरकर उनको दांतों से पीस डालती थी। कोई तलवार से मारे गए, कोई खड़ग से पीटे गए और कितने ही असुर दांतों के अग्रभाग से कुचले जाकर मृत्यु को प्राप्त हुए। इस प्रकार देवी ने असुरों की सारी सेना को क्षण भर में मार गिराया। यह देखकर चंड उन अत्यंत भयानक काली देवी की ओर दौड़ा तथा महादैत्य मुंड ने भी भयंकर बाणों की वर्षा से हज़ारों बाण एक साथ चलाए। चक्रों से भयानक नेत्रों वाली देवी को आच्छादित कर दिया। वे अनेकों चक्र देवी के मुख में समाते हुए ऐसे जान पड़े थे जैसे मानो सूर्य के बहुतेरे मंडल बादलों के उदर में प्रवेश कर रहे हों। तब भयंकर गर्जना करने वाली काली देवी ने अत्यंत रोष में भरकर विकट अट्टहास किया। उस समय उनके विकराल वदन के भीतर कठिनता से देखे जा सकने वाले दांतों की प्रभा अत्यंत ही उज्जवल दिखाई देती थी। देवी ने बड़ी, बहुत बड़ी एक तलवार हाथ में ली और हूं का उच्चारण करते हुए चंड पर धावा बोला और उसके केश पकड़कर तलवार से उसका मस्तक काट डाला। चंड को मारा हुआ देखकर मुंड भी देवी की ओर दौड़ा। तब देवी ने रोष में भरकर उसे भी तलवार से घायल करके पृथ्वी पर सुला दिया। महाक्रमी, महापराक्रमी चंड और मुंड को मारा हुआ देखकर मरने से बची हुई सेना में बड़ा भय व्याकुल हो गया, वे भाग गई। तदंतर काली ने चंड मुंड का मस्तक हाथ में लेकर चंडिका के पास जाकर प्रचंड अट्टहास करते हुए कहा कि देवी, मैंने चंड और मुंड नामक इन दो महापशुओं को तुम्हें भेंट किया है। अब युद्ध यज्ञ में तुम शुंभ और निशुंभ का स्वयं ही वध करना। ऋषि कहते हैं कि वहां लाए हुए उन चंड मुंड नामक महादैत्यों को देखकर चंडी ने काली से मधुर वाणी में कहा, हे देवी, तुम चंड और मुंड को लेकर मेरे पास आई हो, इसलिए संसार में अब तुम चामुंडा के नाम से प्रसिद्ध होगी। दुर्गा सप्तशती के सातवें अध्याय का ये चरण भी पूरा हुआ। जय। आठवें अध्याय में ऋषि कहते हैं कि चंड और मुंड नाम के दैत्यों के मारे जाने के बाद तथा बहुत सारी सेना का संहार हो जाने के बाद दैत्यों के प्रतापी राजा शुंभ के मन में बड़ा क्रोध उत्पन्न हुआ। उसने दैत्यों की एक संपूर्ण सेना को युद्ध के लिए कूच करने की आज्ञा दी। वह बोला, आज युधा युद्ध नाम के छियासी दैत्य सेनापति अपनी सेनाओं के साथ युद्ध के लिए प्रस्थान करें। कंभु नाम के दैत्यों के चौरासी सेना नायक अपनी वाहिनी से घिरे हुए यात्रा करें। पचास कोटि वीर्य कुल के, सौ धूम्र कुल के असुर सेनापति मेरी आज्ञा से सेना सहित कूच करें। कालक, दोहार्द, मौर्य, कालकेय असुर भी युद्ध के लिए तैयार हों और मेरी आज्ञा से तुरंत प्रस्थान करें। भयानक शासन करने वाला असुर राज शुंभ इस प्रकार आज्ञा देकर दो सहस्त्रों बड़ी बड़ी सेनाओं के साथ युद्ध करने के लिए प्रस्थित हुआ। उसकी अत्यंत भयानक सेना को आते हुए देखकर चंडिका ने अपने धनुष की टंकार से पृथ्वी और आकाश के बीच का भाग गुंजा दिया। हे राजन, तदंतर देवी के सिंह ने भी बड़े दो जोर जोर से दहाड़ना आरंभ किया। फिर अंबिका ने घंटे की शब्द से उस ध्वनि को और भी बढ़ा दिया। धनुष की टंकार, सिंह की दहाड़ और घंटे की ध्वनि से संपूर्ण दिशाएं गूंज उठी। उस भयंकर शब्द से काली ने अपने विकराल मुख को और भी बढ़ा दिया। इस प्रकार ये विजयिनी हुई और तुमुल नाद को सुनकर दैत्यों की सेनाओं ने चारों ओर से आकर चंडिका देवी को, सिंह को और काली देवी को क्रोधपूर्वक घेर लिया। राजन, इस बीच में असुरों के विनाश और दैत्यों के अभ्युदय के लिए ब्रह्मा, विष्णु, कार्तिकेय, विष्णु आदि।
देवियों की जो शक्तियां थी वे अत्यंत पराक्रम और बल से संपन्न थी। वे सब उनके शरीरों से निकलकर उन्हीं के रूप में चंडिका देवी के पास आ गईं। जिस देवता का जैसा रूप, जैसी वेशभूषा, जैसा वाहन है, ठीक वैसे ही साधनों से संपन्न होकर उनकी शक्ति असुरों से युद्ध करने के लिए वहां आई। सबसे पहले हंस युक्त विमान पर बैठी अक्षसूत्र और कमंडलू से सुशोभित ब्रह्मा जी की शक्ति वहां उपस्थित हुई, जिसे ब्रह्माणी कहते हैं। महादेव जी की शक्ति वृषभ पर आरूढ़ होकर हाथों में श्रेष्ठ त्रिशूल धारण करके महानाग का कंकण पहने मस्तक में चंद्र रेखा से विभूषित होकर वहां आ पहुंची। कार्तिकेय जी की शक्ति रूपा जगदम्बिका उन्हीं का रूप धारण करके श्रेष्ठ मयूर पर आरूढ़ होकर हाथ में शक्ति लिए दैत्यों से युद्ध करने के लिए वहां आई। इसी प्रकार भगवान विष्णु की शक्ति गरुड़ पर विराजमान होकर शंख, चक्र, गदा और शांग धनुष तथा खड़ग हाथ में लिए हुए वहां आई। अनुपम यज्ञ वराह रूप धारण करने वाली श्रीहरि की जो शक्ति है वो भी वराह शरीर धारण करके वहां उपस्थित हुई। नारसिंह ही शक्ति जो नरसिंह के समान शरीर धारण करके वहां आई, उनके गर्दन के बालों के झटके से आकाश के तारे बिखर पड़ते थे। इसी प्रकार इंद्र की शक्ति वज्र हाथ में लेकर गजराज ऐरावत पर बैठकर वहां आई। उनके भी सहस्त्र नेत्र थे। इंद्र का जैसा रूप है वैसा ही उनका भी था। तदंतर उन देव शक्तियों से घिरे हुए महादेव ने चंडिका से कहा कि मेरी प्रसन्नता के लिए तुम शीघ्र ही इन असुरों का संहार करो। तब देवी के शरीर से अत्यंत भयानक और परम उग्र चंडिका शक्ति प्रकट हुई, जो सैकड़ों गिदड़ियों की भांति आवाज करने वाली थी। उस अपराजिता देवी ने धुमिल जटा वाले महादेव जी से कहा कि भगवान, आप शुंभ निशुंभ के पास दूत बनकर जाइए और उन अत्यंत गर्वीले दानव शुंभ और निशुंभ को कहिए, साथ ही उनकी जो अतिरिक्त जो भी दानव युद्ध के लिए वहां उपस्थित हो उनको संदेश दीजिए। दैत्यो, यदि तुम जीवित रहना चाहते हो तो पाताल लोक जा, चले जाओ। इंद्र को त्रिलोकी का राज्य मिल जाए और देवता यज्ञ भाग का उपयोग करें। यदि बल के घमंड में तुम युद्ध की अभिलाषा रखते हो तो मेरे पास आओ, मेरी योगिनियां तुम्हारे कच्चे मांस से तृप्त हों। चूंकि उस देवी ने भगवान शिव को दूत के कार्य में नियुक्त किया, इसलिए वह देवी शिवदूती के नाम से विख्यात हुई। वे महादैत्य भी भगवान शिव के मुँह से देवी के वचन सुनकर क्रोध में भर गए। जहां कात्यायनी विराजमान थी उस ओर बढ़े। तदंतर वे दैत्य अमरस में भरकर पहले ही देवी के ऊपर बाण, शक्ति वृष्टि और अस्त्रों की वृष्टि करने लगे। तब देवी ने खेल खेल में ही धनुष की टंकार और उनसे छोड़े हुए बड़े बड़े बाणों द्वारा दैत्यों के चलाए हुए बाण, शूल शक्ति और फरसों को काट डाला। फिर देवी उनके आगे होकर शत्रुओं को शूल के प्रहार से विदारण करने लगी। खड़वांग से उनका कचूमर निकालती हुई रणभूमि में विचरने लगी। ब्रह्माणी भी जिस जिस ओर दौड़ती थी, उसी उसी ओर कमंडलू का जल छिड़ककर शत्रुओं के ओज और पराक्रम को नष्ट कर देती थी। माहेश्वरी ने त्रिशूल से, वैष्णवी ने चक्र से और क्रोध में भरी हुई कौमारी कार्तिकेय ने कार्तिकेय शक्ति ने शक्ति से दैत्यों का संहार आरंभ कर दिया। इंद्र शक्ति के वज्र प्रहार से विदीर्ण होकर सैकड़ों दैत्य दानव रक्त की धारा बहाते हुए पृथ्वी पर सो गए। वाराही शक्ति ने कितनों को अपनी थुथन के मार से नष्ट कर दिया। दाढ़ों के अग्रभाग से कितनों की छाती छेद डाली और कितने ही दैत्य उनके चक्र की चोट से विदीर्ण होकर गिर पड़े। नारसिंही भी दूसरे दूसरे महादैत्यों को अपने नखों से विदीर्ण कर खाती हुई, सिंहनाद से दशों दिशाओं और आकाश को गुंजाती हुई युद्ध क्षेत्र में विचरण करने लगी। कितने ही असुर शिवदूती के प्रचंड अट्टहास से भयभीत होकर पृथ्वी पर गिर पड़े। गिरने पर शिवदूती ने उन्हें अपना ग्रास बना लिया। इस प्रकार क्रोध में भरे हुए मातृगणों को नाना प्रकार के उपायों से बड़े बड़े असुरों का मर्दन करते देखकर दैत्य सैनिक भाग खड़े हुए। मातृगणों से पीड़ित दैत्यों को युद्ध से भागते आते देखकर रक्त बीज नाम का महादैत्य क्रोध में भरकर युद्ध करने के लिए वहां आया। उसके शरीर से जब भी रक्त की बूंद पृथ्वी पर गिरती तो उसी के समान शक्तिशाली एक दूसरा महादैत्य पृथ्वी पर पैदा हो जाता। महासुर रक्त बीज हाथ में गदा लेकर इंद्र शक्ति के साथ युद्ध करने लगा। तब इंद्री ने अपने वज्र से रक्त बीज को मारा। वज्र से घायल होने पर उसके शरीर से बहुत सारा रक्त चूने लगा और उसी के समान समान रूप समान पराक्रम वाले योद्धा उत्पन्न होने लगे। उसके शरीर की रक्त की जितनी बूंदें गिरी उतने ही वे महादैत्य वहां प्रकट हो गए। वे सब रक्त बीज के समान ही वीर्यवान, बलवान और पराक्रमी थे। वे रक्त से उत्पन्न होने वाले दैत्य अत्यंत भयंकर अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग प्रहार करने लगे और मातृगणों के साथ युद्ध करने लगे। पुनः वज्र के प्रहार से उसका मस्तक घायल हुआ तो वहां भी रक्त बहने लगा और उससे भी हजारों रक्त बीज उत्पन्न हुए। वैष्णवी ने युद्ध में रक्त बीज पर चक्र का प्रहार किया तो उस दैत्य सेनापति को गदा से चोट पहुंचाई। इंद्री ने वैष्णवी के चक्र से घायल होने पर शरीर से जो रक्त बहा उससे भी उसी के प्रकार के आकार वाले महादैत्य प्रकट हुए। उनके द्वारा संपूर्ण जगत व्याप्त हो गया। कौमारी ने शक्ति से, वाराही ने खड़ग से, माहेश्वरी ने त्रिशूल से महादैत्य रक्त बीज को घायल किया। क्रोध में भरे हुए उस महादैत्य रक्त बीज ने भी गदा से सभी मातृ शक्तियों पर पृथक पृथक प्रहार किया। शक्ति और शूल आदि से अनेक बार घायल होने से उसके शरीर से रक्त की धारा जमीन पर गिरी और उसे निश्चिंत ही सैकड़ों असुर उत्पन्न हुए। उस प्रकार उस महादैत्य के रक्त से प्रकट हुए असुरों द्वारा संपूर्ण जगत व्याप्त हो गया। इससे देवताओं को बड़ा भय हुआ। देवताओं को उदास देखकर चंडिका ने काली से शीघ्रतापूर्वक कहा कि हे चामुंडे, तुम अपना मुख और भी फैलाओ और मेरे शस्त्रपात से गिरने वाले रक्त बिंदुओं और उनसे उत्पन्न होने वाले महादैत्यों को तुम अपने इस मुख से खा जाओ। इस प्रकार रक्त से उत्पन्न होने वाले महादैत्यों का भक्षण करती हुई तुम रण में विचरती रहो। ऐसा करने से दैत्य का सारा रक्त क्षीण हो जाएगा और वह स्वयं नष्ट हो जाएगा। उन भयंकर दैत्यों को जब तुम खाओगी तो दूसरे नए दैत्य उत्पन्न नहीं हो सकेंगे। काली से यो कहकर चंडिका देवी ने शूल से रक्त बीज को मारा। काली ने अपने मुँह में उसका रक्त ले लिया। तब वहां चंडिका देवी पर उसने गदा का प्रहार किया, किंतु उस गदा पात से देवी भी तनिक भी वेदना उन्हें नहीं हुई। रक्त बीज के घायल शरीर से बहुत सारा रक्त गिरा, किंतु ज्यों ही वह गिरने लगा चामुंडा ने अपने मुख में उसे ले लिया। रक्त गिरने से काली के मुँह में महादैत्य उत्पन्न हुए, उन्हें वह चट कर गई। उसने रक्त बीज का रक्त भी पी लिया। तदंतर देवी ने रक्त बीज को, जिसका रक्त चामुंडा ने पी लिया था, वज्र बाण खड़ग सृष्टि आदि से मार डाला। राजन, इस प्रकार शस्त्रों के समुदाय से आहत रक्तहीन हुआ महादैत्य रक्त बीज पृथ्वी पर गिर पड़ा। हे नरेश्वर, इससे देवताओं को अनुपम हर्ष की प्राप्ति हुई और मातृगण उन असुरों के रक्तपान से मद से उद्यत होकर नृत्य सा करने लगे। durga saptashati के नवम अध्याय में राजा कहते हैं कि हे भगवान, आपने रक्त बीज के वध से संबंध रखने वाला देवी का यह अनुपम चरित्र मुझसे कहा। अब रक्त बीज के मारे जाने पर क्रोध से भरे हुए शुंभ निशुंभ ने जो कहा वह भी मैं सुनना चाहता हूँ। तब ऋषि कहने लगे कि हे राजन, उस युद्ध में रक्त बीज और अन्य दैत्यों के मारे जाने पर शुंभ निशुंभ के क्रोध की सीमा नहीं रही। अपनी विशाल सेना को इस प्रकार मारी जाते देखकर निशुंभ ने अमर्ष में भरकर देवी की ओर दौड़ा। उसके साथ असुरों की प्रधान सेना थी। उसके आगे पीछे पार्श्व भाग में बड़े बड़े असुर थे जो क्रोध में होठ दबाते हुए, होठ चबाते हुए देवी को मार डालने के लिए वहां आए। महापराक्रमी शुंभ भी अपनी सेना के साथ मातृगणों से युद्ध करके क्रोधवश चंडिका को मारने के लिए आ पहुंचा। तब देवी के साथ शुंभ और निशुंभ का घोर महासंग्राम छिड़ गया। वे दोनों दैत्य मेघों की भांति बाणों की भयंकर वृष्टि कर रहे थे। उन दोनों के चलाए हुए बाणों को चंडिका देवी ने अपने बाणों के समूह से तुरंत ही काट डाला और शस्त्र समूहों की वर्षा करके उन दैत्यपतियों के अंगों में भी चोट पहुंचाई। निशुंभ ने तीखी तलवार और चमकती हुई ढाल से देवी के श्रेष्ठ वाहन सिंह के मस्तक पर प्रहार किया। अपने वाहन को चोट पहुंचने पर देवी ने क्षुरप्र नामक बाण से निशुंभ की तलवार तुरंत ही काट डाली और उसकी ढाल को भी काट दिया, जिसमें आठ चांद जड़े थे, उसे खंड खंड कर दिया। ढाल और तलवार के कट जाने पर असुर ने शक्ति चलाई, किंतु सामने आने पर देवी ने चक्र से उसके दो टुकड़े कर दिए। अब तो निशुंभ क्रोध से जल उठा।
उस दानव ने देवी को मारने के लिए शूल उठाया, किंतु देवी ने समीप आने पर उसे भी मुक्के की मार से चूर्ण कर दिया। तब उसने गदा घुमाकर चंडी पर चलाई, परंतु देवी के त्रिशूल से वह भी कट गई, भस्म हो गई। तदंतर दैत्यराज ने शुंभ को फरसा हाथ में लेकर आते देखा तो देवी ने बाण समूह से उसे घायल कर पृथ्वी पर सुला दिया। उस पराक्रमी निशुंभ के धराशायी हो जाने पर शुंभ को बड़ा क्रोध हुआ और वह अंबिका का वध करने के लिए आगे बढ़ा। रथ पर बैठे बैठे उत्तम आयुधों से सुशोभित अपनी बड़ी बड़ी आठ अनुपम भुजाओं से समूचे आकाश को ढककर वह अद्भुत शोभा पा रहा था। उसे आते देखकर देवी ने शंख बजाया और धनुष की प्रत्यंचा भी अत्यंत दुसह शब्द किया। साथ ही अपने घंटे के शब्द से जो समस्त दैत्य सैनिकों का तेज नष्ट करने वाला था, संपूर्ण दिशाओं को व्याप्त कर दिया। तदंतर सिंह ने भी अपनी दहाड़ से, जिसे सुनकर बड़े बड़े गजराजों का महान मद चूर हो जाता था, आकाश, पृथ्वी और दसों दिशाओं को गुंजा दिया। फिर काली ने आकाश में उछलकर अपने दोनों हाथों से पृथ्वी पर आघात किया। उसे ऐसा भयानक शब्द हुआ जो पहले के जितने भी शब्द थे वो सब छोटे पड़ गए, कम पड़ गए। तत्पश्चात शिवदूती ने दैत्यों के लिए अमंगलजनक अट्टहास किया। इन शब्दों को सुनकर समस्त असुर थर्रा उठे, किंतु शुंभ को बड़ा क्रोध आया। उस समय देवी ने शुंभ को लक्ष्य करके कहा कि हे दुरात्मन, खड़ा रहे, खड़ा रहे। तभी देवता आकाश में बोल उठे, जय हो, जय हो। शुंभ ने वहां आकर ज्वालाओं से युक्त अत्यंत भयानक शक्ति चलाई। अग्निमय पर्वत के समान आती हुई शक्ति को देवी ने बड़े भारी लूके से दूर से ही हटा दिया। उस समय देवी शुंभ के सिंहनाद से भी तीनों लोग गूंज उठे थे। राजन, उसकी प्रतिध्वनि से वज्रपात के समान एक भयानक शब्द हुआ जिसने अन्य शब्द शब्दों को छोटा कर दिया। शुंभ के चलाए हुए बाणों को देवी ने और देवी के चलाए हुए बाणों को शुंभ ने काट डाला। तब क्रोध में भरी हुई चंडिका ने शुंभ को शूल से मारा। उसके आघात से मूर्छित होकर वह पृथ्वी पर गिर पड़ा। इतने में निशुंभ जो पहले घायल हुआ था, बेहोश हो गया था, उसे चेतना हुई। उसने धनुष हाथ में लेकर बाणों द्वारा देवी, काली और सिंह को घायल कर दिया। फिर उस दैत्यराज ने दस हजार बाहें बनाकर चक्रों के प्रहार से चंडिका को आच्छादित कर दिया। तब दुर्गम पीड़ा का नाश करने वाली भगवती दुर्गा ने कुपित होकर अपने बाणों से उन चक्रों और बाणों को काट गिराया। यह देखकर निशुंभ दैत्य सेना के साथ चंडिका का वध करने के लिए हाथ में गदा लेकर बड़े वेग से दौड़ा। उसके आते ही चंडिका ने तीखी धार वाली तलवार से उसकी गदा को काट डाला। तब शूल हाथ में लिया। देवताओं की को पीड़ा देने वाले निशुंभ को शूल हाथ में लिए आते देखकर चंडिका ने वेग से चलाकर अपने शूल से उसकी छाती छेद डाली। शूल से विदीर्ण हो जाने पर उसकी छाती से एक दूसरा।
दैत्य, महापराक्रमी दैत्य, खड़ी रहे खड़ी रहे, ऐसा कहते हुए निकला। उसके निकलते ही देवी हंस पड़ी और खड़ग से उसका मस्तक काट डाला। फिर तो वह पृथ्वी पर गिर पड़ा। तदंतर सिंहें अपनी दाढ़ों और असुरों की गर्दन कुचल कर खाने लगा। वह बड़ा भयानक दृश्य था। उधर काली और शिवदूती ने भी अन्यान्य दैत्यों का भक्षण आरंभ कर दिया। कौमारी ने शक्ति से विदीर्ण होकर कितनी महादैत्य नष्ट कर दिए। ब्राह्मणी के मंत्रपूत जल से निस्तेज होकर कितने ही भाग खड़े हुए, कितने ही दैत्य माहेश्वरी के त्रिशूल से छिन्न भिन्न धराशायी हो गए। वराही के थुतन से आघात से कितनों का ही कचूमर निकल गया। वैष्णवी ने भी अपने चक्र के से दानवों के टुकड़े कर डाले। इंद्री के हाथ से छुटे हुए वज्र से कितने ही असुर प्राणों से हाथ धो बैठे। इस प्रकार कुछ असुर नष्ट हो गए, कुछ उस महायुद्ध में से भाग गए तथा कितने ही काली शिवदूती और सिंह के ग्रास बन गए। हे राजन, इस प्रकार निशुंभ वध का यह नवा अध्याय पूर्ण हुआ। दसवें अध्याय में ऋषि कहते हैं कि हे राजन, अपने प्राणों के समान प्यारे भाई निशुंभ को मारा गया देखकर और उसकी सारी सेना का संहार होता देखकर शुंभ ने कुपित होकर कहा कि हे दुर्गे, तू बल के अभिमान में आकर झूठ मूठ का घमंड मत दिखा। देवी बोली, दुष्ट मैं अकेली ही हूँ, इस संसार में मेरे सिवा दूसरी कौन है? देख, ये सारी मेरी ही विभूतियाँ हैं जो मुझमें ही प्रवेश कर रही हैं। तदंतर ब्रह्माणी आदि समस्त देवियाँ अंबिका देवी के शरीर में लीन हो गई। उस समय केवल अंबिका देवी रह गई। देवी बोली कि मैं अपनी ऐश्वर्य शक्ति से अनेक रूपों में यहाँ उपस्थित हुई हूँ। अब उन सब रूपों को मैंने समेट लिया है। मैं अकेली ही युद्ध में खड़ी हूँ, तुम भी स्थिर हो जाओ। तदंतर देवी और शुंभ दोनों में सब देवताओं तथा दानवों के देखते देखते भयानक युद्ध छिड़ गया। बाणों की वर्षा और तीखे शस्त्रों और दारुण अस्त्रों के प्रहार के कारण दोनों का युद्ध सब के लिए बड़ा भयानक प्रतीत हुआ। उस समय अंबिका देवी ने सैकड़ों दिव्य अस्त्र छोड़े। उन्हें दैत्यराज शुंभ ने अपने निवारक अस्त्रों द्वारा काट डाला। इसी प्रकार शुंभ ने भी जो दिव्य अस्त्र चलाए, उन्हें परमेश्वरी ने भयंकर हुंकार शब्द के उच्चारण आदि द्वारा ही नष्ट कर दिया। तब उस असुर ने सैकड़ों बाणों से देवी को आच्छादित कर दिया। यह देखकर क्रोध में भरी हुई उन देवी ने भी बाण मारकर उनको धनुष भी उसका काट डाला। धनुष कट जाने पर दैत्यराज ने शक्ति हाथ में ली, किंतु देवी ने चक्र से उसकी शक्ति को काट डाला। तत्पश्चात दैत्यों के स्वामी शुंभ ने सौ चाँद वाली चमकती हुई ढाल और तलवार हाथ में लेकर देवी पर धावा बोला। उनके आते ही चंडिका ने अपने धनुष से छोड़े हुए तीक्ष्ण बाणों से सूर्य किरणों के समान उज्ज्वल ढाल और उसकी तलवार को तुरंत ही काट डाला। फिर उस दैत्य के घोड़े और सारथी मारे गए। धनुष तो पहले ही कट चुका था। अब अंबिका को मारने के लिए उद्यत होकर भयंकर मुदगर हाथ में उसने लिया। उसे आते हुए देखकर देवी ने तीक्ष्ण बाणों से उसका मुदगर भी काट डाला। इस पर वह असुर मुक्का तान कर बड़े वेग से देवी की ओर झपटा।
उस दैत्यराज ने देवी की छाती में मुक्का मारा, तब देवी ने भी उसकी छाती में एक चांटा जड़ दिया। देवी का थप्पड़ खाकर दैत्यराज शुंभ पृथ्वी पर गिर पड़ा, परंतु सहसा पहले की तरह खड़ा हो गया। फिर वह उछला और देवी को ऊपर ले जाकर आसमान में खड़ा हो गया। तब चंडिका आकाश में भी बिना किसी आधार के ही शुंभ के साथ लड़ाई करने लगी, युद्ध करने लगी। उस समय दैत्य और चंडिका परस्पर एक दूसरे से युद्ध कर रहे थे। उनका युद्ध पहले सिद्ध मुनियों को विस्मय में डाले हुए था। फिर अंबिका ने शुंभ के साथ बहुत देर तक युद्ध करने के पश्चात उसे घुमा, उठाकर घुमाया और पृथ्वी पर पटक दिया। पृथ्वी पर पटके जाने के बाद भी वह फिर से खड़ा हो गया और चंडिका जी के साथ युद्ध करने के लिए बड़े वेग से उनकी ओर दौड़ा। तब समस्त दैत्यों के राजा शुंभ को अपनी ओर आते देख देवी ने त्रिशूल से उसकी छाती को छेद कर पृथ्वी पर गिरा दिया। देवी के शूल से घायल होने पर उसके प्राण पंखेरु उड़ गए। वह समुद्रों, द्वीपों, पर्वतों सहित समूची पृथ्वी को कंपाता हुआ भूमि पर गिर पड़ा। तदंतर उस दुरात्मा के मारे जाने पर समस्त जग प्रसन्न हुआ, पूर्ण स्वस्थ हो गया और सारा जो आकाश था वो स्वच्छ दिखाई देने लगा। पहले जो उल्कापात, मेघ उल्कापात होते थे वो सब शांत हो गए और दैत्य के मारे जाने पर नदियां भी अपने ठीक मार्ग से बहने लगी। उस समय शुंभ की मृत्यु के बाद संपूर्ण देवताओं का हृदय हर्ष से भर गया। गंधर्वगण मधुर गीत गाने लगे, दूसरे गंधर्व बाजे बजाने लगे और अप्सराएं नाचने लगी। पवित्र वायु बहने लगी, सूर्य की प्रभा उत्तम हो गई, अग्निशाला की बुझी हुई आग अपने आप प्रज्वलित हो उठी तथा संपूर्ण दिशाओं में भयंकर शब्द जो थे वो शांत हो गए। ऋषि कहते हैं कि अब ग्यारहवें अध्याय में आप ध्यानपूर्वक सुने कि महादैत्यपति शुंभ के मारे जाने पर इंद्र आदि देवता अग्नि को आगे करके उन कात्यायनी देवी की स्तुति करने लगे। उस समय अभीष्ट की प्राप्ति होने से उनके मुख कमल दमक उठे थे और जो उनके प्रकाश से सारी जो दिशाएं थी वो जगमगा रही थी। देवता बोले कि शरणागत की पीड़ा दूर करने वाली देवी हम पर प्रसन्न हुओ, संपूर्ण जगत की माता प्रसन्न हुओ, विश्वेश्वरी विश्व की रक्षा करो, तुम ही चरचराचर जगत की अधीश्वरी हो, तुम इस जगत का एकमात्र आधार हो, क्योंकि पृथ्वी रूप में तुम्हारी ही स्थिति है। देवी तुम्हारा पराक्रम अलंघनीय है, तुम ही जल रूप में स्थित होकर संपूर्ण जगत को तृप्त करती हो। तुम अनंत हो, अनंत बल से शक्तिशाली हो, वैष्णवी हो, तुम इस विश्व की कारणभूता परा माया हो। हे देवी, तुमने समस्त जगत को मोहित कर रखा है, तुम ही प्रसन्न होने पर इस पृथ्वी पर मोक्ष की प्राप्ति कराती हो। हे देवी, संपूर्ण विद्याएं तुम्हारे भिन्न भिन्न रूप हैं, जगत में जितनी स्त्रियां हैं वो तुम्हारी ही मूर्तियां हैं। हे जगदम्बे, एकमात्र तुमने ही इस विश्व को व्याप्त कर रखा है, तुम्हारी स्थिति क्या हो सकती है? तुम तो स्तवन करने योग्य पदार्थों से भी परे हो।
जब तुम सर्वस्वरूपा देवी स्वर्ग मोक्ष प्रदान करने वाली हो, तब इसी रूप में तुम्हारी स्तुति है। तुम्हारी स्तुति के लिए इससे अच्छी उक्तियां और क्या हो सकती हैं। बुद्धि रूप से सब लोगों के हृदय में विराजमान रहने वाली, स्वर्ग और मोक्ष प्रदान करने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। कला काष्ठ आदि के रूप में क्रमशः परिणाम की ओर ले जाने वाली तथा विश्व का उपसंहार करने में समस्त समर्थ हे नारायणी, आपको नमस्कार है। हे नारायणी देवी, तुम सब प्रकार का मंगल प्रदान करने वाली मंगलमयी हो, कल्याणदायिनी शिवा हो और सब पुरुषार्थों को सिद्ध करने वाली शरण वत्सला, शरणगत वत्सला, तीन नेत्रों वाली और गौरी हो, तुम्हें प्रणाम है। तुम सृष्टि पालन और संहार की शक्तिभूता सनातनी देवी, गुणों का आधार और सर्वगुणमय हो। हे नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। शरण में आए हुए दीनों और पीड़ितों की रक्षा में संलग्न रहने वाली और सबकी पीड़ा दूर करने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। हे नारायणी, तुम ब्रह्माणी का रूप धारण करके हंसों में जूते हुए विमान पर बैठती हो और कुश मिश्रित जल छिड़कती हो, तुम्हें नमस्कार है। माहेश्वरी रूप में आप ही त्रिशूल, चंद्रमा एवं सर्प धारण करने वाली और महान वृषभ की पीठ पर बैठने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। मोरों और मुर्गों से घिरी रहने वाली महाशक्ति धारण करने वाली कुमारी रूप धारिणी निष्पापे नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। शंख, चक्र, गदा, शारंग, धनुष और उत्तम आयुधों को धारण करने वाली वैष्णवी शक्ति रूपा नारायणी, प्रसन्न होइए, आपको नमस्कार है। हाथ में भयानक महाचक्र, ठाड़ों पर धरती को उठाए वाराही रूप धारिणी कल्याणमयी नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। भयंकर नरसिंह रूप से दैत्यों के वध के लिए कार्य करने वाली, त्रिभुवन की रक्षा में संलग्न रहने वाली नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। मस्तक पर किरीट और हाथ में महावज्र धारण करने वाली, सहस्त्र नेत्रों के कारण उद्दीप्त दिखाई देने वाली, वृत्रासुर के प्राणों का अपहरण करने वाली इंद्र शक्ति रूपा नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। शिवदूती रूप में दैत्यों की महती सेना का संहार करने वाली, भयंकर रूप धारण क्रिकेट गर्जना करने वाली नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। दाढ़ों के कारण विकराल रूप वाली मुखमंडल मुंडमाला से विभूषित मुख मंडु मर्दनी चामुंडा रूपी नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। लक्ष्मी, लज्जा, महाविद्या, श्रद्धा, पुष्टि, स्वाहा, ध्रुवा, महारात्रि तथा महाअविद्या रूपी नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। मेधा, सरस्वती, वराभूति, भामृवी, तामसी, नियता तथा ईशा, हे नारायणी, आप इन सब रूपों में आपको नमस्कार है। सर्वस्वरूपा सर्वेश्वरी तथा सब प्रकार की शक्तियों से संपन्न दिव्य रूपा दुर्गे देवी, सब भयों से हमारी रक्षा करो। हे कात्यायनी, तीन लोचनों से विभूषित तुम्हारा सौम्य मुख सब प्रकार से भय से हमारी रक्षा करे। हे भद्रकाली, ज्वालाओं के कारण विकराल प्रतीत होने वाला, अत्यंत भयंकर तथा समस्त असुरों का संहार करने वाला तुम्हारा त्रिशूल हमें भय से बचाए, तुम्हें नमस्कार है।
हे देवी, जो अपनी ध्वनि से संपूर्ण जगत को व्याप्त करके दैत्यों के तेज नष्ट किए देता है, वह तुम्हारा घंटा हम लोगों की उसी प्रकार रक्षा करे जैसे माता अपने पुत्रों की रक्षा करती है। हे चंडिके, तुम्हारे हाथों में सुशोभित खड़ग जो असुरों के रक्त और चर्बी से चर्चित है, हमारा मंगल करे, हम तुम्हें नमस्कार करते हैं। हे देवी, तुम प्रसन्न होने पर सब रोगों को नष्ट कर देती हो, कुपित होने पर मनोवांछित सब कामनाओं का नाश कर देती हो। जो लोग तुम्हारी शरण में आ चुके हैं उन पर तो विपत्ति कभी आती नहीं। तुम्हारी शरण में गए हुए मनुष्य दूसरों को शरण देने वाले हो जाते हैं। हे देवी अंबिके, तुम अपने स्वरूप के अनेक भागों में विभक्त करने के कारण नाना प्रकार के रूपों से जो इस समय धर्मद्रोही महादैत्यों का जो संहार किया है, वह दूसरा और कोई नहीं कर सकता। विद्याओं में ज्ञान को प्रकाशित करने वाले और शास्त्रों में, वेदों में तुम्हारे सिवा किसका वर्णन है? हे देवी, तुमको छोड़कर दूसरी कौन ऐसी शक्ति है जो इस विश्व को अज्ञानमय घोर अंधकार से परिपूर्ण ममता रूपी गड्ढे में निरंतर भटका रही हो, जहाँ राक्षस और भयंकर विष वाले सर्प, शत्रु, लुटेरों की सेना और दावानल हो, वहां समुद्र के बीच में रहकर भी तुम विश्व की रक्षा करती हो। हे विश्वेश्वरी, तुम विश्व का पालन करती हो, विश्व रूपा हो, इसलिए संपूर्ण विश्व को धारण करती हो। तुम भगवान विश्वनाथ की भी वंदनीय हो। जो लोग भक्तिपूर्वक तुम्हारे सामने मस्तक झुकाते हैं, वे संपूर्ण विश्व को आश्रय देने वाले होते हैं। हे भगवती, प्रसन्न हो। इस समय जैसे असुरों का वध करके आपने हमारी रक्षा की है, उसी प्रकार सदैव हमें शत्रुओं के भय से बचाओ, संपूर्ण जगत का पाप नष्ट कर दो और उत्पात और पापों के फलस्वरूप होने वाली महामारी आदि बड़े-बड़े उपद्रवों को शीघ्र दूर करो। हे विश्व की पीड़ा दूर करने वाली देवी, हम आपके चरणों में हैं। हे त्रिलोक निवासियों की पूजनीय परमेश्वरी, सब लोगों को वरदान दो। तब देवी बोली, देवताओं, मैं वरदान देने के लिए तैयार हूँ। तुम्हारे मन में जो इच्छा हो वो मांग लो। संसार के लिए उस उपकारक वर को मैं अवश्य दूंगी। देवता बोले, हे सर्वेश्वरी, तुम इसी प्रकार तीनों लोकों की समस्त बाधाओं को शांत करो और हमारे शत्रुओं का नाश करती रहो। देवी ने कहा, देवताओं, वैवस्वत मनवंतर के अट्ठाईसवें युग में शुंभ और निशुंभ नाम के दो जो महादैत्य उत्पन्न होंगे, तब मैं नंद गोप के घर में पत्नी यशोदा के गर्भ से अवतीर्ण होकर विंध्याचल में जाकर रहूंगी और उन दोनों असुरों का नाश करूंगी। फिर अत्यंत भयंकर रूप से पृथ्वी पर अवतार लेकर मैं विप्रचित नाम के दानवों का वध करूंगी। उन भयंकर महादैत्यों को भक्षण करते समय मेरे दांत अनार के फूल की भांति लाल हो जाएंगे।
तब स्वर्ग में देवता और मृत्यु लोक में मनुष्य मुझे रक्तदंतिका कहेंगे। फिर जब पृथ्वी पर सौ वर्षों के लिए वर्षा रुक जाएगी, पानी का अभाव हो जाएगा, उसमें मुनियों के स्तवन करने पर मैं पृथ्वी पर अयोनिजा के रूप में प्रकट होऊँगी और सौ नेत्रों से मुनियों को देखूँगी। तब मनुष्य मुझे शताक्षी नाम से मेरा कीर्तन करेंगे। हे देवताओं, उस समय मैं अपने शरीर से उत्पन्न शाकों द्वारा समस्त संसार का भरण पोषण करूँगी। जब तक वर्षा नहीं होगी, तब तक वे शाक ही सबके प्राणों की रक्षा करेंगे। ऐसा करने के कारण पृथ्वी पर मुझे शाकंभरी नाम से जाना जाएगा। उसी अवतार में मैं दुर्गम दैत्य का वध करूँगी, उससे मेरा नाम दुर्गा देवी होगा। फिर मैं भीम रूप धारण करके मुनियों की रक्षा के लिए हिमालय पर रहने वाले राक्षसों का भक्षण करूँगी। तब सभी मुनि भाव नत से नतमस्तक होकर मेरी स्तुति करेंगे। तब मेरा नाम भीमा देवी के नाम से विख्यात होगा। जब अरुण नामक दैत्य तीनों लोकों में भारी उपद्रव मचाएगा, तब मैं तीनों लोकों का हित करने के लिए छह पैर वाले असंख्य भ्रमरों का रूप धारण करके उस महादैत्य का वध करूँगी। तब सब लोग मुझे भ्रामरी नाम से जानेंगे। जब जब इस संसार में दानवी बाधा उपस्थित होगी, तब तब मैं अवतार लेकर शत्रुओं का संहार करूँगी। इस प्रकार मार्कंडेय पुराण में सार्वणिक मनवंतर के कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य देवी स्तुति नामक ग्यारहवां अध्याय पूर्ण हुआ। जय। देवताओं की स्तुति सुनने के बाद देवी ने कहा कि हे देवताओं, जो एकाग्रचित होकर प्रतिदिन इन स्तुतियों से मेरा स्तवन करेगा, उसकी सारी बाधा मैं निश्चित ही दूर करूँगी। जो मधुकैटभ का नाश, महिषासुर वध, शुंभ निशुंभ के संहार के प्रसंग का पाठ करेंगे तथा अष्टमी, चतुर्दशी और नवमी को जो एकाग्रचित होकर भक्ति पूर्वक मेरे उत्तम महात्म्य का श्रवण करेंगे, उन्हें कोई पाप छू नहीं सकेगा। उन पर पाप जनित आपत्तियाँ भी नहीं आएँगी। उनके घर में कभी दरिद्रता नहीं होगी। उनको कभी प्रेमीजनों के विछोह का कष्ट नहीं भोगना पड़ेगा। इतना ही नहीं, उन्हें शत्रुओं से, लुटेरों से, राजा से, शस्त्र से, अग्नि से तथा जल की राशि से कभी भय नहीं होगा। इसलिए सबको एकाग्रचित होकर भक्ति पूर्वक मेरे इस महात्म्य को सदा पढ़ना और सुनना चाहिए। यह परम कल्याणकारक है। मेरा महात्म्य महामारी जनित समस्त उपद्रवों तथा आध्यात्मिक आदि तीनों प्रकार के उत्पातों को शांत करने वाला है। मेरे जिस मंदिर में प्रतिदिन विधि पूर्वक मेरे इस महात्म्य का पाठ किया जाता है, मैं उस स्थान को कभी नहीं छोड़ती। वहाँ सदा ही मेरा सन्निधान बना रहता है। बलिदान, पूजा, होम तथा महोत्सव के अवसरों पर मेरे इस चरित्र को पूरा पूरा पाठ और श्रवण करना चाहिए।
ऐसा करने पर मनुष्य विधि को जानकर या बिना जाने मेरे लिए जो बलि, पूजा, होम आदि करेगा, उसे मैं बड़ी प्रसन्नता के साथ ग्रहण करूँगी। शरत काल में जो वार्षिक महापूजा की जाती है, उस अवसर पर मेरे इस महात्म्य को जो भक्तिपूर्वक सुनेगा, वह मनुष्य मेरे प्रसाद से सब बाधाओं से मुक्त, धन धान्य एवं पुत्र से संपन्न होगा। इसमें तनिक भी संदेह नहीं है। मेरे इस महात्म्य, मेरे प्रादुर्भाव की सुंदर कथाएँ तथा युद्ध में किए हुए मेरे पराक्रम सुनने से मनुष्य निर्भय हो जाता है। मेरे महात्म्य का श्रवण करने वाले पुरुषों के शत्रु नष्ट हो जाते हैं, उन्हें कल्याण की प्राप्ति होती है और उनका कुल आनंदित रहता है। सर्वत्र शांति कर्म में बुरे स्वप्न दिखाई देने पर तथा ग्रहजनित भयंकर पीड़ा उपस्थित होने पर मेरा महात्म्य श्रवण करना चाहिए। इससे सब विघ्न तथा भयंकर ग्रह पीड़ाएँ शांत हो जाती हैं। मनुष्यों द्वारा देखा हुआ दुस्वप्न शुभ स्वप्न में परिवर्तित हो जाता है। बालक ग्रहों में आक्रांत हुए बालकों के लिए यह महात्म्य शांतिदायक है तथा मनुष्यों के संगठन में फूट होने पर अच्छे प्रकार मित्रता कराने वाला है। यह महात्म्य समस्त दुराचारियों के बल का नाश करने वाला है। इसके पाठ मात्र से राक्षसों, भूतों और पिशाचों का नाश हो जाता है। मेरा यह महात्म्य मेरे सामीप्य की प्राप्ति कराने वाला है। पशु, पुष्प, अर्घ्य, धूप, दीप, गंध आदि उत्तम सामग्रियों से पूजन करने से, ब्राह्मणों को भोजन कराने से, होम करने से, प्रतिदिन अभिषेक करने से, नाना प्रकार के अन्य भोगों का अर्पण करने, दान देने आदि से एक वर्ष तक जो मेरी आराधना की जाती है और उससे मुझे जितनी प्रसन्नता होती है, उतनी प्रसन्नता मेरे इस उत्तम चरित्र का एक बार श्रवण करने मात्र से हो जाती है। यह महात्म्य श्रवण करने पर सारे पापों को हर लेता है और आरोग्य प्रदान करता है। मेरे प्रादुर्भाव का कीर्तन समस्त भूतों से रक्षा करता है तथा मेरा युद्ध विषयक चरित्र दुष्ट दैत्यों का संहार करने वाला है। मेरे श्रवण करने पर मनुष्यों को शत्रु का भय नहीं रहता। हे देवताओं और ऋषियों, जो तुमने मेरी स्तुतियाँ की हैं तथा ब्रह्मा जी ने जो स्तुति की है, वे सभी कल्याणमयी बुद्धि प्रदान करने वाली हैं। वन में, सूने मार्ग में अथवा दावानल से घिर जाने पर, निर्जन स्थान में लुटेरों के दाव पड़ जाने पर या शत्रुओं से पकड़े जाने पर अथवा जंगल में सिंह ब्याग, जंगली हाथियों के पीछा किए जाने पर, कुपित राजा के आदेश से वध या बंधन के स्थान में ले जाए जाने पर अथवा महासागर में नाव पर बैठने के बाद भारी तूफान के कारण नाग नाव डगमग होने लगे और भयंकर युद्ध में शस्त्रों के प्रहार होने पर अथवा वेदना से पीड़ित होने पर, सभी प्रकार की भयानक बाधाएं उपस्थित होने पर जो मेरे इस चरित्र का स्मरण करता है वह मनुष्य संकट से मुक्त हो जाता है। मेरे प्रभाव से सिंह आदि हिंसक जंतु नष्ट हो जाते हैं। लुटेरे और शत्रु भी मेरे चरित्र का स्मरण करने वाले पुरुष से दूर भागते हैं। यह कहकर प्रचंड पराक्रम वाली भगवती चंडिका सब देवताओं के देखते देखते वहां से अंतर्ध्यान हो गई। फिर समस्त देवता भी शत्रुओं के मारे जाने के से निर्भय होकर पहले की भांति यज्ञ भाग का उपयोग करते हुए अपने अपने अधिकार का पालन करने लगे। संसार का विध्वंस करने वाले महाभयंकर अतुल पराक्रमी देव शत्रु शुंभ तथा निशुंभ के युद्ध में देवी के द्वारा मारे जाने पर शेष दैत्य पाताल लोक चले गए। हे राजन, इस प्रकार भगवती अंबिका देवी नित्य होती हुई भी पुनः पुनः प्रकट होकर जगत की रक्षा करती हैं। वे ही इस विश्व को मोहित करती हैं, वे ही जगत को जन्म देती हैं, वे ही प्रार्थना करने पर संतुष्ट हो विज्ञान एवं समृद्धि प्रदान करने वाली हैं। हे राजन, महाप्रलय के समय महामारी का स्वरूप धारण करने वाली वे महाकाली ही समस्त ब्रह्मांड में व्याप्त हैं। वे समय समय पर महामारी होती हैं। वे ही स्वयं अजन्मा होती हुई सृष्टि के रूप में प्रकट होती हैं। वे सनातनी देवी ही समय अनुसार संपूर्ण भूतों की रक्षा करती हैं। मनुष्य के अभ्युदय के समय वे ही घर में लक्ष्मी रूप में स्थित होकर उनकी उन्नति प्रदान करती हैं और वे ही अभाव के समय दरिद्रता बनकर विनाश का कारण होती हैं। पुष्प, धूप, गंध आदि से पूजन करने पर वे धन, पुत्र, धार्मिक बुद्धि तथा उत्तम गति प्रदान करती हैं। durga saptashati के तेरहवें अध्याय में ऋषि कहते हैं कि हे राजन, इस प्रकार मैंने तुमसे देवी के उत्तम महात्म्य का वर्णन किया जो इस जगत को धारण करती हैं। उन देवी का ऐसा ही प्रभाव है। वे ही विद्या उत्पन्न करती हैं। भगवान विष्णु की माया स्वरूपा उन भगवती के द्वारा तुम ये वैश्य अनन्य विवेकी जन मोहित होते हैं, मोहित हुए हैं और आगे भी होंगे। महाराज, तुम उन परमेश्वरी की शरण में जाओ। आराधना करने पर वे ही मनुष्यों को भोग, स्वर्ग और मोक्ष प्रदान करती हैं। मार्कंडेय जी कहते हैं कि मेधा मुनि के ये वचन सुनकर राजा सुरथ ने उत्तम व्रत का पालन करने वाले उन महाभाग महर्षि को प्रणाम किया। वे अत्यंत ममता और राजापरण से खिन्न हो चुके थे। हे महामुने, इसलिए विरक्त होकर वे राजा तथा वैश्य तत्काल तपस्या को चले गए। वे जगदम्बा के दर्शन के लिए नदी के तट पर रहकर तपस्या करने लगे। वे वैश्य देवी सूक्त का जप करते हुए तपस्या में प्रवृत्त हुए। दोनों ही नदी के तट पर देवी की मूर्ति बनाकर पुष्प, धूप और हवन आदि के द्वारा उनकी आराधना करने लगे।
सबसे पहले उन्होंने आहार को धीरे धीरे कम किया, फिर निराहार रहकर देवी में ही मन लगाकर एकाग्रता पूर्वक उनका चिंतन आरंभ किया। वे दोनों अपने शरीर के रक्त से प्रोक्षित बलि देते हुए लगातार तीन वर्ष तक संयम पूर्वक आराधना करते रहे। इस पर प्रसन्न होकर जगत को धारण करने वाली चंडिका देवी ने प्रत्यक्ष दर्शन देकर कहा कि हे राजन, तुम कुल को आनंदित करने वाले वैश्य, तुम लोग जिस वस्तु की अभिलाषा करते हुए मुझसे मांगो, मैं संतुष्ट हूं, अतः तुम्हें सब कुछ दूंगी। तब राजा ने दूसरे जन्म में नष्ट नहीं होने वाला राज्य मांगा और इस जन्म में शत्रुओं की सेना को बलपूर्वक नष्ट करके अपना राज्य प्राप्त करने का वरदान मांगा। वैश्य का चित्त संसार की ओर से खिन्न और विरक्त हो चुका था। वे बड़े बुद्धिमान थे, अतः उस समय उन्होंने तो ममता और अहंता रूप आसक्ति का नाश करने वाला ज्ञान मांगा। देवी ने कहा कि हे राजन, तुम थोड़े ही दिनों में शत्रुओं को मारकर अपना राज्य प्राप्त करोगे, वह तुम्हारा राज्य स्थिर रहेगा। फिर मृत्यु के बाद तुम विश्ववान के अंश से जन्म लेकर इस पृथ्वी पर सावर्णिक मनु के नाम से विख्यात होगे। वैश्यवर्य, तुमने भी जिस वर को मुझसे मांगा है उसे मैं देती हूं, तुम्हें मोक्ष के लिए ज्ञान प्राप्त होगा। इस प्रकार देवी उन दोनों को मनोवांछित वरदान देकर उनके द्वारा भक्तिपूर्वक अपनी स्तुति सुनकर तत्काल ही अंतर्ध्यान हो गई और देवी से वरदान पाकर क्षत्रियों में श्रेष्ठ सुरथ सूर्य से जन्म लेकर सावर्णी मनु होंगे। इस प्रकार दुर्गा सप्तशती का ये तेरहवां अध्याय समाप्त हुआ। जय मां दुर्गे, जय मां अम्बे।